कोई भी सपना साकार करने के लिए सबसे जरूरी है सही कोच का होना। चुनिए C G P S C Pathshala classes को और करें अपने C G P S C and Vyapam का सपना साकार। Download the app now.
Hello student, मैं निखिल कुमार को फिर आप सभी का स्वागत करता हूं आपके अपने यूट्यूब चैनल CGPSC e-pathshala में। आज का वीडियो शुरू करने से पहले एक चीज़ आप लोगों को शेयर करना है। जैसे कि आप सभी को पता है कि CGPSC e-pathshala YouTube channel के एक लाख सब्सक्राइबर पूरे हो चुके हैं और फाइनली यूट्यूब की तरफ से आ चुका है हमारा सिल्वर प्ले बटन। होली के दो दिन पहले कुरियर के माध्यम से ये मुझे मिला। ये है आपके CGPSC e-pathshala YouTube channel का silver play button. Once again CGPSC e-pathshala के सभी सब्सक्राइबर्स का बहुत बहुत धन्यवाद। आप सभी के प्यार और सहयोग से ही CGPSC e-pathshala फैमिली जो है एक लाख सब्सक्राइबर का आंकड़ा क्रॉस कर चुकी है और यूट्यूब की तरफ से हमें हमारा सिल्वर प्ले अवार्ड भी मिल चुका है। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। ठीक है, वैसे तो जैसे ही ये अवार्ड मिला मैंने वैसे ही इसकी अनबॉक्सिंग कर ली थी, लेकिन आप सभी के साथ मुझे शेयर करना था, इसलिए इस वीडियो के माध्यम से आप लोगों को मैं ये दिखा रहा हूँ। ठीक है, चलिए शुरू करते हैं आज का हमारा टॉपिक। आज का हमारा टॉपिक है छत्तीसगढ़ बजट 2023-24। हाल ही मुख्यमंत्री भूपेश बघेल जी के द्वारा छत्तीसगढ़ का बजट पेश किया गया है, काफी इंपॉर्टेंट है। आज के इस वीडियो में हम बजट में किए गए जो महत्वपूर्ण बातें हैं, जो महत्वपूर्ण घोषणाएं हैं, जो महत्वपूर्ण आंकड़े हैं, उस पर हम आज की इस क्लास में चर्चा करने वाले हैं। साल भर होने वाले किसी न किसी एग्जाम में एक ना एक क्वेश्चन आपको इस बजट वाले टॉपिक से देखने के लिए मिलेगा, तो काफी इंपॉर्टेंट है, ध्यान समझते हुए चलिएगा। देखिए, छत्तीसगढ़ बजट 2023-24 CGPSC e-pathshala current affair का मैगजीन है जो कि इन शहरों के बुक डिपो में अवेलेबल है। साथ ही साथ आप इस CG Books Kart mobile app को डाउनलोड करके इस बुक को ऑनलाइन ऑर्डर कर घरों में कुरियर के माध्यम से मंगा सकते हैं। यहाँ पे CGPSC e-pathshala के बुक के साथ साथ प्रदेश के अन्य पब्लिकेशन के बुक भी, अन्य कोचिंग इंस्टीट्यूट के बुक भी आपको इस CG Books Kart mobile app में मिल जाएंगे। ठीक है, जैसे ही गवर्नमेंट के द्वारा इकोनॉमिक सर्वे पब्लिश किया गया, बजट पेश किया गया, आप में से बहुत से स्टूडेंट पूछ रहे थे कि CGPSC e-pathshala का आर्थिक सर्वेक्षण और बजट वाला बुक मार्केट में कब कब अवेलेबल होगा। देखिए, अभी दो चार दिन पहले इकोनॉमिक सर्वे आया है, उसके डाटा तो हमने कलेक्ट कर लिए हैं, अब टाइपिंग शुरू होगा। ठीक है, लगभग लगभग इस मार्च महीने के एंड तक, ठीक है, इस मार्च माह के अंत तक मार्केट में आपको CGPSC e-pathshala का आर्थिक सर्वेक्षण बजट वाला बुक मिल जाएगा। ठीक है, साथ ही साथ CGPSC e-pathshala पिछले साल के तरह इस साल भी आपका छत्तीसगढ़ सामान्य अध्ययन का online batch, Chhattisgarh general study का ऑनलाइन बैच शुरू करने वाला है, जो कि अप्रैल महीने से शुरू होगा। इसका भी रजिस्ट्रेशन हम जल्द ओपन करने वाले हैं, जो कि आपको टेलीग्राम चैनल के थ्रू इन्फॉर्म कर दिया जाएगा जब इसका रजिस्ट्रेशन ओपन होगा तो। ठीक है, ऑनलाइन बैच शुरू होगा आपके अप्रैल महीने से। चलिए शुरू करते हैं, ध्यान दीजिएगा। हाल ही में मुख्यमंत्री भूपेश बघेल जी के द्वारा प्रदेश का बजट पेश किया गया। यह बजट पेश किया गया आपके 6 मार्च को। ठीक है, डेट भी याद कर लीजिएगा, 6 मार्च 2023 को मुख्यमंत्री भूपेश बघेल जी के द्वारा छत्तीसगढ़ का तेईसवां बजट पेश किया गया। यह हमारे राज्य का तेईसवां बजट है। राज्य निर्माण के पश्चात यह हमारे प्रदेश में पेश किया गया तेईसवां बजट है तथा यह मुख्यमंत्री भूपेश बघेल जी के कार्यकाल का पांचवां बजट है। ठीक है, हमारे राज्य का तेईसवां बजट तथा मुख्यमंत्री भूपेश बघेल जी का वित्त मंत्री के तौर पर पेश किया गया पांचवां बजट है। देखिए, हमारे प्रदेश के वित्त मंत्री कौन है पूछा जाए तो वो है मुख्यमंत्री भूपेश बघेल जी। हमारे प्रदेश में मुख्यमंत्री भूपेश बघेल जी के सहित टोटल तेरह मंत्रियों का कैबिनेट है और हर एक मंत्री को अलग अलग विभाग का बंटवारा किया गया है। तो मुख्यमंत्री भूपेश बघेल जी के पास वित्त विभाग है और उन्हीं वो वो जो है हमारे प्रदेश के वित्त मंत्री है और उन्हीं के द्वारा बजट पेश किया जाता है। तो उनके द्वारा पेश किया गया ये जो बजट है, इनके कार्यकाल का पांचवा बजट तथा राज्य का तेईसवां बजट था और इस साल के बजट को संज्ञा दी गई थी भरोसे के बजट की। पिछले साल जो बजट पेश किया गया था बजट 2022-23, उसे संज्ञा दिया गया था न्याय का बजट। इस साल जो बजट पेश किया गया है उसे संज्ञा दिया गया है आपके भरोसे का बजट। इंपॉर्टेंट है, डायरेक्ट क्वेश्चन पूछ सकता है एग्जाम में, ठीक है। भरोसे के बजट की संज्ञा दी गई थी। इस साल के बजट का आकार था एक लाख इक्कीस हजार पांच सौ करोड़ रुपए। इंपॉर्टेंट है, इस साल जो बजट पेश किया गया उसका आकार कितना था, एक लाख इक्कीस हजार पांच सौ करोड़ रुपए इस साल के बजट का आकार था। देखिए, इस साल जो बजट पेश किया गया, जो ब्रीफकेस में लाया गया, ये अपने आप में भी चर्चा का विषय था। मुख्यमंत्री भूपेश बघेल जी के द्वारा जो बजट जो है एक ब्रीफकेस में लाया गया था। इस ब्रीफकेस के फ्रंट में छत्तीसगढ़ महतारी का भित्ति चित्र अंकित था, जबकि दूसरे एंड में मां कामधेनु का भित्ति चित्र अंकित था। इस भित्ति चित्र के भी अपने अलग मायने थे। छत्तीसगढ़ महतारी का भित्ति चित्र जो कि छत्तीसगढ़ महतारी के प्रति, छत्तीसगढ़ राज्य के प्रति अपनी आस्था को प्रकट करता है, जबकि दूसरे तरफ है आपके मां कामधेनु। मां कामधेनु जिसमें एक गाय बछड़े को दूध पिलाती हुई दर्शाई गई है, जिसे मां कामधेनु की संज्ञा दी गई है। ये जो मां कामधेनु है, ऐसा कहा जाता है कि मां कामधेनु का जो उद्गम है ये समुद्र मंथन से हुआ था, समुद्र मंथन से निकली थी मां कामधेनु। तो इसके जरिए ये बताया जा रहा है कि जो छत्तीसगढ़ का बजट है उसे काफी मंथन करके बनाया गया है। तो ये दो भित्ति चित्र अंकित है, ठीक है। फ्रंट में है छत्तीसगढ़ महतारी और पीछे तरफ है मां कामधेनु। ये जो ब्रीफकेस है, इस ब्रीफकेस में ये जो आपके रंगों का प्रयोग हुआ है, ये जो रंगों का प्रयोग हुआ है, जैसे छत्तीसगढ़ महतारी का साड़ी का रंग आपका हरा, आपके ब्राउन कलर का जो बैग है और ये छोटे छोटे जो कारीगरी की गई है, तो जो बजट का ब्रीफकेस है ये शहरी गौठानों में निर्मित गोबर पेंट से बना है। प्रदेश सरकार जो है प्रदेश के किसानों से गोबर की खरीदी करती है। अब जो है बहुत से गौठानों में इस गोबर से पेंट भी बनाए जा रहे हैं। तो छत्तीसगढ़ में जो रायपुर और अंबिकापुर के जो शहरी गौठान है, वहां से जो आपके गोबर पेंट बने हैं, उस गोबर पेंट के नौ रंगों का प्रयोग करके इस ब्रीफकेस को बनाया गया है। जो आप अलग अलग जो कलर देख रहे हो, जो अलग अलग टेक्सचर देख रहे हैं, ये नौ रंगों का प्रयोग करके बनाया गया है और ये रायपुर और अंबिकापुर शहरी गौठानों से इस गोबर पेंट का को लिया गया है। इस, इसमें जो कलाकृति की गई है, इसमें कलाकृति सरगुजा के ग्राम सुखरी के भित्ति चित्रकारों के द्वारा जो है ये सभी की सभी कलाकृति की गई है। हमारा जो सरगुजा है, सरगुजा जिले का फेमस जो भित्ति चित्रकारी है वो है रजवार भित्ति चित्रकारी, काफी फेमस है। भारत के साथ साथ भारत के अन्य राज्यों में भी रजवार भित्ति चित्रकारी, सॉरी छत्तीसगढ़ के साथ साथ छत्तीसगढ़ के अन्य राज्यों में भी ये रजवार भित्ति चित्रकारी काफी फेमस है, ठीक है। तो ये जो आपकी चित्रकारी है ये रजवार भित्ति चित्रकारी का ही एक उदाहरण है। तो ब्रीफकेस पे जो रंगों का प्रयोग हुआ है वो रायपुर और अंबिकापुर के गौठानों में बने गोबर पेंट से हुआ है। नौ प्रकार के रंगों का प्रयोग हुआ है और ये जो है सरगुजा ग्राम के, सरगुजा के ग्राम सुखरी के भित्ति चित्रकारों के द्वारा ये सभी बनाया गया है। इंपॉर्टेंट है, इतना सारा फैक्ट आपको याद रखना है। नेक्स्ट देखिए, अब देखिए, अब इस बजट में किए गए कुछ महत्वपूर्ण घोषणाओं को ध्यान दीजिएगा। सबसे पहले नंबर पर है आपका राजीव गांधी ग्रामीण कृषि भूमिहीन मजदूर न्याय योजना। इसमें वर्ड पे ध्यान दीजिएगा, राजीव गांधी ग्रामीण भूमिहीन और कृषि, ठीक है। तो देखिए, ये जो योजना है ये ग्रामीण क्षेत्र के कृषि के भूमिहीन मजदूरों से संबंधित है, यानी कि ऐसे मजदूर जो ग्रामीण क्षेत्र में निवास करते हैं और जिनके पास भूमि नहीं है और वो कृषि कार्य में संलग्न है। जैसे कि मान लीजिए गांव में निवास करने वाला कोई एक व्यक्ति जो कृषि कार्य में संलग्न तो है, कृषि कार्य तो कर रहा है, लेकिन उसके पास स्वयं की कृषि भूमि नहीं है। जैसे कि आप एक वर्ड सुने होंगे अध्या, यानी कि किसी और के खेत में कोई व्यक्ति जाकर के खेती किसानी करता है और उसके एवज में वो फसल का बंटवारा कर लेते हैं। वो कृषि भूमि उसकी नहीं है, लेकिन वो खेती कार्य कर रहा है। हमारे प्रदेश में बहुत सी ऐसी योजनाएं हैं राज्य सरकार की और केंद्र सरकार की जो किसानों के लिए है, लेकिन उसका कंडीशन क्या होता है कि उसके उसमें जो है किसानों के पास स्वयं की कृषि भूमि होनी चाहिए, उसके आधार पर उन्हें जो है वित्तीय सहायता प्रदान किया जाता है। लेकिन बहुत से ऐसे भी मजदूर है जो कृषि कार्य तो करते हैं लेकिन उनके पास स्वयं की कृषि भूमि नहीं है। उसके लिए प्रदेश सरकार के द्वारा शुरू किया गया था राजीव गांधी ग्रामीण कृषि भूमिहीन मजदूर न्याय योजना। यानी कि ऐसे किसान जो कृषि कार्य तो करते हैं लेकिन स्वयं की कृषि भूमि नहीं है, लेकिन कृषक कहला रहे हैं, उन्हें जो है वित्तीय सहायता प्रदान किया जाएगा। इस योजना के अंतर्गत वार्षिक सहायता के रूप में सात हजार रुपए की राशि प्रदान की जाती है। पिछले साल के बजट में इस योजना का विस्तार करके इसमें आदिवासी देवस्थलों में पूजा करने वाले जो मांझी, बैगा, गुनिया पुजारी थे, उन्हें भी इस योजना के अंतर्गत शामिल किया गया। इस साल के बजट में ये योजना और हाईलाइट में रहा। इस साल के बजट में इस योजना का विस्तार जो है नगर पंचायत क्षेत्र में किया गया। नगरीय निकाय में होता है नगर निगम, नगर पालिका परिषद और नगर पंचायत। तो जो नगर पंचायत क्षेत्र है, ध्यान देना, नगरीय निकाय नहीं, नगर पंचायत। अगर ऑप्शन में नगरीय निकाय देगा तो ये गलत हो जाएगा। नगरीय निकाय में नगर निगम, नगर पालिका, नगर पंचायत तीनों आते हैं। यहां पे क्या है, नगर पंचायत क्षेत्र। अब देखिए, नगर पंचायत ये ऐसे क्षेत्र होते हैं जो कि जस्ट अभी अभी गांव से शहर में कन्वर्ट हुए हैं, संक्रमणीय अवस्था में है। कुछ समय पहले गांव थे, अभी अभी ये जो है आपके शहर बने हैं, इन्हें नगर पंचायत का दर्जा दिया जाता है। तो इसका जो विस्तार है ये तो ग्रामीण लिखा हुआ था, अब धीरे धीरे इसका विस्तार शहरी क्षेत्र में कृषि कार्य में संलग्न भूमिहीन किसानों के लिए भी किया जा रहा है। तो नगरीय पंचायत में क्षेत्र में जो है इसका विस्तार किया जाएगा। इंपॉर्टेंट है, याद रखना। नेक्स्ट देखिए, बेरोजगारी भत्ता। प्रदेश सरकार के द्वारा कुछ समय पहले जो है प्रदेश के शिक्षित बेरोजगारों को बेरोजगारी भत्ता दिए जाने की घोषणा की गई थी। उसकी पात्रता का सही तरीके से निर्धारण नहीं हुआ था, लेकिन अभी बजट में इसकी भी घोषणा कर दी गई। प्रदेश के जो बेरोजगार, जो शिक्षित बेरोजगार है, उन्हें पच्चीस सौ रुपए प्रति माह दिया जाएगा। लेकिन इसका कंडीशन क्या है? पात्रता, रोजगार एवं पंजीयन केंद्र में पंजीकृत होना चाहिए, बारहवीं पास होना चाहिए, कम से कम जो है उसे ट्वेल्थ पास होना चाहिए, अठारह से पैंतीस वर्ष आयु वर्ग के भीतर होना चाहिए, परिवार की वार्षिक आय ढाई लाख से कम होनी चाहिए। और ये, ये जो योजना है, यानी कि जो बेरोजगारी भत्ता दिया जाएगा, ये मैक्सिमम दो साल के लिए ही दिया जाएगा। हो सकता है आगे आने वाले समय में इसकी अवधि बढ़ा दी जाए, लेकिन एट प्रेजेंट निर्धारित किया गया कि आगे आने वाले दो सालों के लिए ही ये दिया जाएगा। बजट में इसके लिए ढाई सौ करोड़ का प्रावधान है, ठीक है।
देखिए बारहवीं पास होना चाहिए, सही है, अठारह से पैंतीस वर्ष होना चाहिए, सही है। यहां पर लेकिन बात हो रही है परिवार की वार्षिक आय, यहां पे पिताजी की बात नहीं हो रही है, परिवार की वार्षिक आय। अगर आपके परिवार में चार सदस्य है और उसमें से कमाने वाले तीन है तो उस कंडीशन में क्या होगा, उस कंडीशन में परिवार की जो वार्षिक आय वो तो ऑटोमेटिक ढाई लाख से ज्यादा हो जाएगी। देखिए यहां पे थोड़ा ध्यान देना, जैसे कि मान लीजिए एक परिवार में चार सदस्य हैं, ठीक है, एक परिवार में आपके चार सदस्य हैं, थोड़ा समझाने के लिए बता रहा हूं, ठीक है। अब जैसे कि मान लीजिए ये दोनों के दोनों आपके भाई है, ये आपके पिताजी है और ये माताजी है। माताजी काम नहीं करती, माताजी जो है ये घर में हाउसवाइफ है, पिताजी आपके जॉब में है, एक बड़ा भाई आपका जॉब में है और ये जो है ये आपका शिक्षित बेरोजगार है, शिक्षित बेरोजगार। तो यहां पर क्या बोला जा रहा है, यहां पर बोला जा रहा है परिवार की वार्षिक आय, यानी कि आपके परिवार के पूरे सदस्यों का आय काउंट किया जा रहा है, यानी कि आपके पिताजी जो कमाते हैं वो भी, और आपका भाई भी अगर रोजगार में है, जॉब में है तो उनकी भी, दोनों का मिला करके जो वार्षिक आय है वो ढाई लाख से अधिक नहीं होना चाहिए। अगर किसी कंडीशन में माता भी अगर किसी जॉब में है तो उनकी भी आय को काउंट किया जाएगा, ठीक है। जनरली क्या होता है कि अगर हम कभी छात्रवृत्ति लेने जाते हैं या जो गवर्नमेंट के जगह तरफ से जो स्कॉलरशिप दिया जाता है उसमें पिताजी का इनकम सर्टिफिकेट मांगा जाता है, इसमें लेकिन परिवार की वार्षिक आय मांगी जा रही है, ठीक है। तो इस कंडीशन में ही शिक्षित बेरोजगारों को बेरोजगारी भत्ता दिया जाएगा। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट है आपका सामाजिक सुरक्षा पेंशन योजना। प्रदेश सरकार के द्वारा सामाजिक सुरक्षा कार्यक्रम चलाए जाते हैं, जिसके अंतर्गत सामाजिक सुरक्षा बीमा योजना आता है, सुखद सहारा योजना आता है, निराश्रित सहायता योजना आता है। तो प्रदेश के निराश्रित बुजुर्गों, निराश्रितों, बुजुर्गों, दिव्यांगों, विधवा एवं परित्यक्त महिलाओं, परित्यक्त महिला यानी कि ऐसी महिला जिसके पति ने उसे छोड़ दिया है, उन्हें जो है मा, मासिक पेंशन राशि साढ़े तीन सौ रुपए प्रदान की जाती थी। इस साल के बजट में घोषणा किया गया है कि उन्हें दी जाने वाली जो मासिक पेंशन राशि है उसे बढ़ा करके पांच सौ रुपए प्रति माह किया गया है, ठीक है। तो सामाजिक सुरक्षा योजना के अंतर्गत जो आपके निराश्रित है, जिनका कोई सहारा नहीं है, बुजुर्ग व्यक्ति है, दिव्यांग यानी कि हैंडीकैप, विधवा महिला जिसे जिसके पति की मृत्यु हो चुकी है, परित्यक्त महिला, ऐसी महिलाएं जिसके पति ने उसे छोड़ दिया है, उन्हें जो सहायता राशि प्रदान की जाती है उसे साढ़े तीन सौ बढ़ाकर कितना कर दिया गया है, पांच सौ रुपए। मुख्यमंत्री कन्या विवाह योजना हमारे प्रदेश सरकार के द्वारा बीपीएल यानी कि बिलो द पॉवर्टी लाइन, गरीबी रेखा के नीचे जीवन व्यापन करने वाले परिवार या फिर ऐसे परिवार जो कि मुख्यमंत्री खाद्यान्न योजना के अंतर्गत पात्र है। मुख्यमंत्री खाद्यान्न योजना के अंतर्गत मतलब उनकी जो है राशन कार्डधारी परिवार है, जैसे कि हमारे प्रदेश में अंत्योदय राशन कार्ड, प्राथमिकता पर राशन कार्ड, निराश्रित राशन कार्ड, ये अलग अलग राशन कार्ड प्रचलित है। तो राशन कार्ड अगर किसी के पास है और गरीबी रेखा के नीचे है तो उन परिवारों की 18 वर्ष से अधिक आयु की अधिकतम दो कन्याओं के विवाह के लिए प्रदेश सरकार के द्वारा सहायता राशि प्रदान की जाती थी। पहले यह सहायता राशि थी दस हजार रुपए, उसका बढ़ा करके पिछले साल के बजट में किया गया पच्चीस हजार रुपए और इस साल के बजट में इसे बढ़ा करके कर दिया गया है कितना, पचास हजार रुपए। ठीक है, इस साल के बजट में मुख्यमंत्री कन्या विवाह योजना की राशि बढ़ा के कितनी कर दी गई है, पचास हजार रुपए। पिछले साल का भी बहुत से एग्जाम का क्वेश्चन बना था, इस साल ये फिर रिपीट होगा क्योंकि इसकी राशि बढ़ी है। ठीक है, कंडीशन क्या है, बीपीएल के नीचे यानी कि जीवन गरीबी रेखा के नीचे जीवन व्यापन होना चाहिए। मुख्यमंत्री खाद्यान्न सहायता योजना यानी कि जो आपके राशन कार्डधारी परिवार है वो होने चाहिए। परिवार में 18 वर्ष से अधिक आयु की अधिकतम दो कन्याओं का, मैक्सिमम दो कन्याओं का विवाह जो है इस मुख्यमंत्री कन्या योजना के अंतर्गत होगा और उन्हें पचास हजार रुपए की राशि प्रदान की जाएगी। ठीक, नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट है महात्मा गांधी ग्रामीण औद्योगिक पार्क। अब ये क्या है, रीपा दो अक्टूबर, 2 अक्टूबर 2022 को मुख्यमंत्री भूपेश बघेल जी के द्वारा महात्मा गांधी जी के जन्म जयंती के अवसर पर इस रीपा योजना की शुरुआत की गई। रीपा का फुल फॉर्म है Mahatma Gandhi rural industrial park scheme. इसके तहत जो है आपके जो ग्रामीण क्षेत्र, देखिए यहां पे नाम से स्पष्ट है ग्रामीण, ग्रामीण क्षेत्र के गौठानों में औद्योगिक पार्क स्थापित किया जा रहा है। गौठानों में, गौठानों में क्या होता है, वहां पर जो है छोटे-छोटे प्रसंस्करण केंद्र बनाए जाते हैं। ठीक है, वनोपज प्रसंस्करण केंद्र, मिर्ची प्रसंस्करण केंद्र, टोमेटो प्रसंस्करण केंद्र, इसके अलावा छोटे स्तर पर आटा चक्की स्थापित किया जाता है, दाल पीसने का मशीन लगाया जाता है, इसके अलावा मुर्गी पालन, मछली पालन, पशु पालन, अंडा, ये बहुत से जो है छोटे-छोटे स्तर पर जो है गौठानों में आजीविका के अवसर स्थापित किए जाते हैं। अब इस महात्मा गांधी ग्रामीण औद्योगिक पार्क का विस्तार जो है, ये क्या है, ग्रामीण है। अब इस, इसी के तर्ज पर शहरी क्षेत्रों में भी इस रीपा का विस्तार किया जाएगा आगे आने वाले समय में। इस औद्योगिक पार्क की स्थापना में लघु एवं कुटीर उद्योगों की स्थापना को प्रोत्साहन दिया जाएगा। तो जो रीपा जो योजना है ये ग्रामीण गौठानों से संबंधित था, उसी के तर्ज पर शहरी गौठानों में औद्योगिक पार्क स्थापित किया जाएगा आने वाले समय में। इसकी घोषणा की गई है मुख्यमंत्री भूपेश बघेल जी के द्वारा इस साल के बजट में। नेक्स्ट है लाइट मेट्रो। इस साल होने वाले किसी न किसी एग्जाम का क्वेश्चन बनेगा 110%। प्रदेश के किन दो शहरों के मध्य लाइट मेट्रो चलाए जाने की घोषणा मुख्यमंत्री भूपेश बघेल जी के द्वारा किया गया है, तो वो है आपके अटल नगर रायपुर से लेकर के दुर्ग के मध्य। देखिए मेट्रो और लाइट मेट्रो दोनों में डिफरेंस होता है। आपके जो नॉर्मल मेट्रो होते हैं उसमें नंबर ऑफ बोगी जो है, जो नंबर ऑफ डब्बे है, ठीक है, जो उसमें डब्बे लगे होते हैं वो ज्यादा होते हैं, लेकिन लाइट मेट्रो उसके अपेक्षाकृत छोटे होते हैं, दो तीन डब्बों के साथ ही होता है। ये जनरली आपके जो हम ट्रांसपोर्ट में यूज करते हैं सिटी बस, ठीक है, सिटी बस जिसके स्टॉपेज बहुत छोटे-छोटे जगह पे होता है और नॉर्मल स्पीड में चलता है, तो वैसे ही जो है आपके जो हाईवे बनेंगे, हाईवे के समांतर ही इसके रेलवे ट्रैक बिछाए जाएंगे जिसमें एकदम मध्यम स्पीड में ये लाइट मेट्रो चलेगा। ठीक है, प्रारंभिक तौर पर इसे अटल नगर रायपुर से लेकर के दुर्ग के मध्य चलाया जाएगा। इंपॉर्टेंट है, इसे याद रखना। पहला जो लाइट मेट्रो है ये I think Varanasi में शुरू कर दिया गया है।
नेक्स्ट है खेल एकेडमी। इस साल के बजट में प्रदेश के बहुत से स्थानों पर खेल एकेडमी खोले जाने की घोषणा की गई है। जैसे कि पहले नंबर पर है तीरंदाजी एकेडमी। तीरंदाजी एकेडमी खोला जा रहा है बस्तर और दूसरा है आपका रायपुर में। सेकंड नंबर पर है आपका मलखम्ब एकेडमी। हमारे प्रदेश में मलखम्ब के सबसे ज्यादा जो खिलाड़ी है, जो सबसे ज्यादा जो प्रतिभागी है, ये मौजूद है आपके अबूझमाड़ क्षेत्र के नारायणपुर में। नारायणपुर जिले में बहुत से आपके मलखम्ब खिलाड़ी मौजूद है, तो वहीं पर स्थापित किया जा रहा है आपका मलखम्ब, मलखम्ब अकादमी। तीसरे नंबर पर है नॉर्मल स्पोर्ट्स एकेडमी, ये स्थापित किया जा रहा है झीरम में। और चौथा है आपका एडवेंचर स्पोर्ट्स एकेडमी, जो कि स्थापित किया जा रहा है बस्तर और कुनकुरी, कुनकुरी जो कि मौजूद है आपके जशपुर में। और पांचवा है आपका अंतर्राष्ट्रीय बैडमिंटन खेल एकेडमी, जो कि शुरू किया जा रहा है आपके रायपुर में। देखिए एक चीज थोड़ा ध्यान देना, इस साल के बजट में मुख्यमंत्री भूपेश बघेल जी के द्वारा बजटीय इस भाषण के दौरान एक चीज पर फोकस किया गया है कि तीरंदाजी को राजकीय खेल के रूप में विकसित किए जाने के उद्देश्य से, क्या चीज, राजकीय खेल के रूप में विकसित किए जाने। जैसे कि जो आपका मलखम्ब है, मलखम्ब जो है ये ऑफिशियल तरीके से मध्य प्रदेश का राजकीय खेल है। अभी हमारे छत्तीसगढ़ का कोई भी राजकीय खेल, अभी राजकीय खेल की घोषणा ऑफिशियल तरीके से किसी भी खेल को नहीं किया गया है। तो इस साल के बजट में घोषणा किया गया है कि प्रदेश के राजकीय खेल के रूप में तीरंदाजी को विकसित किए जाने के उद्देश्य से तीरंदाजी एकेडमी बस्तर और रायपुर में खोला जाएगा। यानी कि ये एक हिंट है कि आगे आने वाले समय में तीरंदाजी को प्रदेश का राजकीय खेल घोषित किया जा सकता है। सेकंड मलखम्ब एकेडमी जो कि मध्य प्रदेश का राजकीय खेल है, उसका आपका अकादमी खोला जा रहा है कहां पर, नारायणपुर में। स्पोर्ट्स एकेडमी झीरम में। एडवेंचर स्पोर्ट्स, एडवेंचर स्पोर्ट्स के अंतर्गत जैसे माउंटेन ट्रैकिंग हो गया, आपका बंजी जंपिंग हो गया यानी कि ऊंचाई से कूदना, ये सभी के सभी एडवेंचर स्पोर्ट्स के अंतर्गत आते हैं। तो ये बस्तर और कुनकुरी जशपुर में इसे खोला जाएगा और अंतर्राष्ट्रीय बैडमिंटन एकेडमी खोला जाएगा आपके रायपुर में। नेक्स्ट है छत्तीसगढ़िया ओलंपिक। लास्ट ईयर छत्तीसगढ़िया ओलंपिक का आयोजन हुआ और काफी चर्चा में भी रहा यह छत्तीसगढ़िया ओलंपिक। तो इस साल के बजट में छत्तीसगढ़िया ओलंपिक को 25 करोड़ रुपए की राशि दिए जाने का प्रावधान है। ठीक है, देखिए पिछले साल जो है आपकी जो CGPSC का एग्जाम हुआ उसमें बहुत से ऐसे उटपटांग क्वेश्चन पूछे गए। कहां से क्वेश्चन पूछे गए, बहुत से के तो आपके सोर्स एग्जाम में क्वेश्चन आने के बाद उसका सोर्स ढूंढने पर मिला। तो छत्तीसगढ़िया ओलंपिक लास्ट ईयर भी चर्चा में था, एग्जाम का क्वेश्चन बना, तो उसे इस साल कितने राशि आवंटित हुई ये भी आपसे क्वेश्चन एग्जाम में पूछ सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट है सिंचाई योजना 2023-24, ये भी एग्जाम में आया हुआ प्रश्न है। पहले इस साल के बजट में घोषणा किया गया है कि प्रदेश के 218 वृहद सिंचाई परियोजना, 75 मध्यम सिंचाई परियोजना, 840 लघु सिंचाई परियोजना, पांच सौ अंठानवे एनिकट स्टॉप्स और दो सौ छप्पन बाढ़ नियंत्रण कार्यों के लिए प्रावधान है। कितनी राशि आवंटित की गई है इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन एग्जाम में ये वाला डाटा आया था, ठीक है। तो इस साल के बजट में सिंचाई योजना के तहत 218 वृहद सिंचाई परियोजना, 75 मध्यम और 840 लघु सिंचाई परियोजना के कार्य को स्वीकृति मिली है। एनिकट और बाढ़ नियंत्रण कार्य को याद नहीं करेंगे तो भी चलेगा, लेकिन शुरू में वृहद, मध्यम और लघु को याद कर लीजिएगा, काफी इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट देखिए छत्तीसगढ़ भवन, नई दिल्ली, नई दिल्ली के चाणक्यपुरी में छत्तीसगढ़ भवन का निर्माण किया जाएगा। छत्तीसगढ़ भवन क्या है? एक्चुअली में जो हमारे प्रदेश के जो सांसद है, सांसद जो लोकसभा के सत्र अटेंड करने जाते हैं, राज्यसभा के सत्र अटेंड करने जाते हैं, तो नई दिल्ली में जाकर के वो छत्तीसगढ़ भवन में रुकते हैं, उनके लिए यहाँ पर रूम अवेलेबल होते हैं। इसके अलावा जो हमारे छत्तीसगढ़ के जो मुख्य सचिव होते हैं, इसके और जो छत्तीसगढ़ के अलग अलग आयोग के अध्यक्ष होते हैं, अगर वो किसी कार्य से दिल्ली जाते हैं तो वो छत्तीसगढ़ भवन में जाकर के रुकते हैं। तो उनके लिए बनाया गया है आपके छत्तीसगढ़ भवन, ये चंदखुरी में बनाया जा रहा है, ठीक है। इसके लिए भी राशि आवंटित की गई है। नेक्स्ट है ई धरती परियोजना। ई धरती परियोजना, पहला चीज तो ये, ये सेंट्रल गवर्नमेंट गवर्नमेंट की एक परियोजना है, राष्ट्रीय भूमि अभिलेख के आधुनिकीकरण कार्यक्रम से संबंधित है। यानी कि जो आपके ऑफलाइन जो भू अभिलेख है, ऑफलाइन जो खसरा है, ऑफलाइन जो ऋण पुस्तिका है, उसे ऑनलाइन अपडेट किया जाएगा Website पर। यह है आपका ई धरती परियोजना, सेंट्रल गवर्नमेंट की परियोजना है, इसके लिए भी राशि आवंटित की गई है। राजस्व भूमि के आधुनिक तकनीक से होगा सर्वेक्षण, जो गवर्नमेंट की जो राजस्व भूमि है, ठीक है, रेवेन्यू लैंड है, उसका आधुनिक तकनीक से उसका सर्वेक्षण होगा, इसके लिए 50 करोड़ रुपए की राशि आवंटित की गई है, ठीक है। प्रदेश के सभी गांवों के सर्वे, यानी कि प्रदेश में जो स्थानीय स्तर पर जो गांव का जो पटवारियों के द्वारा जो सर्वे किया जाता है, तहसील एवं पंजीयन कार्यालय को ऑनलाइन आपस में जोड़ा जाएगा, मॉडर्न रिकॉर्ड रूम बनाया जाएगा, भूमि अभिलेखों जैसे नक्शा और बी वन खसरा का कंप्यूटरीकरण करना होगा इस ई धरती परियोजना के तहत, ठीक है। इंपॉर्टेंट है, ई धरती परियोजना का संबंध किससे है? राजस्व भूमि के ऑनलाइन आधुनिकी तकनीक से सर्वेक्षण के से संबंधित है। नेक्स्ट है कौशल्या महोत्सव। कौशल्या विश्व में आ, माता जो आपकी कौशल्या, यानी कि भगवान राम की जो माता है कौशल्या, उनका एकमात्र मंदिर है रायपुर जिले के चंदखुरी में। प्रदेश सरकार के द्वारा निर्णय लिया गया कि प्रतिवर्ष रायपुर जिले के चंदखुरी में माता कौशल्या मंदिर में कौशल्या महोत्सव का आयोजन किया जाएगा। इसके लिए राशि भी आवंटित आवंटित की गई है। साथ ही साथ यहाँ पर आपका राम लीला मंचन तथा रामानस गायन दलों का संरक्षण संवर्धन हेतु इस कौशल्या महोत्सव का आयोजन होगा। यानी कि जो कौशल्या महोत्सव है इसमें मुख्य रूप से आपके रामलीला का मंचन होगा और मानस गायन दलों का यहाँ पर आयोजन होगा, उनके संरक्षण और संवर्धन से संबंधित है। साथ ही साथ प्रतिवर्ष अंतर्राष्ट्रीय रामायण महोत्सव के भी आयोजन किए जाने की घोषणा की गई है इस साल के बजट में। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट है आपका राजिम माघी पुन्नी मेला। राजिम माघी पुन्नी मेले का आयोजन कहां होता है? राजिम, राजिम जो कि मौजूद है गरियाबंद में, गरियाबंद के राजिम के त्रिवेणी संगम पे, जहां पे महानदी, पैरी और सोंढूर, इसके त्रिवेणी संगम पर प्रतिवर्ष माघ पूर्णिमा से लेकर के महाशिवरात्रि के मध्य माघी पुन्नी मेले का आयोजन होता है, ठीक है।
लेकिन एक्चुअली में जहां पर ये मेला भरता है वहीं पर आपके बहुत से प्राचीन मंदिर है, जैसे कि राजीव लोचन मंदिर, कुलेश्वर महादेव मंदिर, लोमश ऋषि का आश्रम, ये सभी एक ही स्थान पर है, लक्ष्मण झूला, ये सभी एक ही स्थान पर है। तो यहां पर जो है जब कभी मेले का आयोजन होता है तो काफी भीड़ हो जाती है और यहाँ पे जो प्राचीन मंदिर है उसे भी ध्यान में रखते हुए, उसके संरक्षण को ध्यान में रखते हुए प्रदेश सरकार ने निर्णय लिया है कि राजिम माघी पुन्नी मेले का जो आयोजन है ये इस त्रिवेणी संगम से कुछ दूरी पर हटा करके पैरी नदी के तट पर चौबे बांधा मार्ग में, चौबे बांधा मार्ग में इस मेले का आयोजन होगा। यानी कि नवीन मेले स्थल का चयन किया गया है। पहले जो मेला त्रिवेणी संगम पर होता था, महानदी, पैरी और सोंढूर नदी के तट पर, अब इस मेले का जो आयोजन है ये इस त्रिवेणी संगम से हटा करके जो महानदी की एक सहायक नदी है पैरी नदी, इस पैरी नदी के तट पर चौबे बांधा मार्ग पर होगा, जिसके लिए आपके 20 करोड़ तिहत्तर लाख की राशि आवंटित की गई है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए। नेक्स्ट है स्वामी आत्मानंद शासकीय उत्कृष्ट विद्यालय। इस स्वामी आत्मानंद शासकीय उत्कृष्ट विद्यालय योजना, इसकी शुरुआत हुई थी 2020-21 से। ठीक है, 1 नवंबर 2020 को इसकी शुरुआत हुई थी। इस योजना के तहत पहली से लेकर बारहवीं तक की कक्षाएं संचालित होती है। इसमें जो है प्रत्येक कक्षा में सीटों की संख्या 50 है, पहले 40 थी जिसे बढ़ाकर 50 कर दिया गया है। इसके अंतर्गत प्रारंभ में आपके इंग्लिश मीडियम, प्रारंभ में इंग्लिश मीडियम की कक्षाओं को शामिल किया गया था, बाद में इसमें हिंदी मीडियम की शालाएं भी शामिल हुई। ठीक, देखिए हमारे प्रदेश भर में टोटल 718 शालाएं चिन्हांकित किया गया है, चिन्हांकित किया गया है बस, ठीक है, यानी कि शालाओं का चयन किया गया है जहां पर स्वामी आत्मानंद शासकीय उत्कृष्ट विद्यालय की स्थापना होगी। इन 718 में से वर्तमान में दो अंग्रेजी माध्यम की शालाएं संचालित है और 32 हिंदी माध्यम की शालाएं संचालित है और इन शालाओं में वर्तमान में दो लाख अड़तीस हजार नौ सौ इकसठ विद्यार्थी अध्ययनरत है। देखिए दिसंबर में आंकड़ा आया था कि इसके अंतर्गत टोटल दो लाख से अधिक अभ्यर्थी इसके लाभार्थी है। लाभार्थी का मतलब क्या होता है, कुछ लोग पढ़ रहे हैं और कुछ लोग पढ़ करके पास आउट हो चुके हैं, हमारे करंट अफेयर के बुक में है। लेकिन अभी अगर आप देखेंगे तो डाटा कम है। डाटा कम है मतलब इसमें क्या बोल रहा है, अध्ययनरत, और इसमें बोला गया था लाभार्थी, यानी कि बहुत से ऐसे हैं जो ट्वेल्थ पास हो चुके हैं। अभी कहा जा रहा है अध्ययनरत, यानी कि एट प्रेजेंट दो इंग्लिश मीडियम और 32 आपके हिंदी मीडियम में दो लाख अड़तीस हजार नौ सौ इकसठ अभ्यर्थी अध्ययनरत है। इंपॉर्टेंट है, याद रखना। अच्छा, अब इस साल के बजट में घोषणा किया गया है कि इस साल के बजट 2023-24 में कहा गया है कि इस साल इस नए सत्र में 101 अंग्रेजी माध्यम अंग्रेजी माध्यम स्वामी आत्मानंद शासकीय विद्यालय की स्थापना की जाएगी। 101 अंग्रेजी माध्यम स्कूल की स्थापना किए जाने की घोषणा की गई है। काफी इंपॉर्टेंट है, इसको याद रखना। ठीक है, टोटल कितना, 101, क्योंकि इंग्लिश मीडियम स्कूल का ही काफी डिमांड हो रहा है। नेक्स्ट देखिए, प्रदेश में चार नए मेडिकल कॉलेज बनाए जाएंगे। हमारे प्रदेश में वर्तमान में आपके 10 दस गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज और तीन प्राइवेट मेडिकल कॉलेज अभी वर्तमान में संचालित है। दस गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज कौन कौन से? रायपुर, बिलासपुर, अंबिकापुर, रायगढ़, राजनांदगांव, जगदलपुर, चंदूलाल चंद्राकर, दुर्ग, कोरबा, महासमुंद और कांकेर। ये दस आपके गवर्नमेंट सेक्टर के मेडिकल कॉलेज है। तीन प्राइवेट, शंकराचार्य भिलाई, रिम्स रायपुर और आपका बालाजी मेडिकल कॉलेज रायपुर। ये तीन प्राइवेट सेक्टर के मेडिकल कॉलेज है। अब इस साल के बजट में घोषणा किया गया है कि कबीरधाम, मनेन्द्रगढ़, गीदम और जांजगीर, इन चार नए स्थानों पर मेडिकल कॉलेज की स्थापना की जाएगी। ठीक है, कबीरधाम कवर्धा, मनेन्द्रगढ़ जो नया जिला बना मनेन्द्रगढ़, चिरमिरी भरतपुर, गीदम जो कि दंतेवाड़ा में है और जांजगीर जांजगीर जो कि जांजगीर चांपा जिले में है। इन चार स्थानों पर चार नए मेडिकल कॉलेज खोले जाने की घोषणा की गई है। इसे भी कर लीजिएगा, इंपॉर्टेंट है। अब देखिए धान खरीदी, इस साल जो मुख्यमंत्री भूपेश बघेल जी के द्वारा जो बजटीय भाषण की जो शुरुआत की गई उसमें मुख्य चर्चा में था आपका छत्तीसगढ़ में धान खरीदी। ये तो मैं आपको नवंबर सॉरी फरवरी महीने करंट अफेयर में मैंने इसका इस टेबल को आपको बताया हुआ है, लेकिन फिर भी एक बार देख लीजिए। खरीफ विपणन वर्ष 2023 2022-23 यानी कि जो आपके अभी जो धान की खरीदी पूरी हुई है, प्रदेश में धान की खरीदी करने वाली संस्था है मार्कफेड। प्रदेश सरकार के द्वारा एक नवंबर से लेकर के एक नवंबर 2022 से लेकर के इकतीस जनवरी 2023 के मध्य धान की खरीदी की गई। प्रदेश सरकार के द्वारा धान की खरीदी जो है ये एक दिसंबर से लेकर के एक दिसंबर से लेकर के इकतीस जनवरी के मध्य किया जाता है, लेकिन प्रदेश सरकार ने इस साल एक माह का अतिरिक्त समय दिया था, यानी कि दिसंबर से खरीदी शुरू ना करके उसके एक महीने पहले एक नवंबर 2022 से धान की खरीदी शुरू की गई, एक महीने का अतिरिक्त समय दिया गया। इसमें जो है जो सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा जो न्यूनतम समर्थन मूल्य निर्धारित था वो था दो सौ चालीस, दो हजार चालीस रुपए प्रति क्विंटल सामान्य धान के लिए और दो हजार साठ रुपए प्रति क्विंटल ग्रेड ए धान के लिए। एक किसान अधिकतम प्रति एकड़ पंद्रह क्विंटल धान बेच सकता है। इस साल धान खरीदी के लिए जो धान उपार्जन केंद्र बनाए गए थे वो थे दो लाख सॉरी दो हजार चार सौ संतानवे, चौबीस सौ संतानवे धान उपार्जन केंद्र स्थापित किए गए थे। प्रदेश सरकार का लक्ष्य था कि इस साल यानी कि खरीफ विपणन वर्ष 2022-23 में प्रदेश सरकार ने 110 लाख मैट्रिक टन धान खरीदी का लक्ष्य रखा था, लेकिन इसके विपरीत जो है आपके ढाई लाख कम धान खरीदी हुई, यानी कि एक सौ सात दशमलव पांच तीन लाख मैट्रिक टन धान की खरीदी हुई। तीस दशमलव एक चार लाख हेक्टेयर रकबे से एक सौ सात दशमलव पांच तीन लाख हेक्टेयर, एक सौ सात दशमलव पांच तीन लाख मैट्रिक टन धान की खरीदी हुई है। ठीक है, प्रदेश के तेईस लाख इकचालीस हजार नौ सौ पैंतीस किसानों से एक सौ सात दशमलव पांच तीन लाख मैट्रिक टन धान की खरीदी हुई। इस साल पंजीकृत राइस मिल्स की संख्या है बाईस सौ चौरासी। ठीक है, इतने सारे फैक्ट आपको याद रखना है। अब ये जो आपका धान की खरीदी हुई है एक सौ सात दशमलव पांच तीन लाख मैट्रिक टन, ये छत्तीसगढ़ में अब तक की गई सर्वाधिक धान की खरीदी है। ठीक है, इंपॉर्टेंट है, याद रखना। अब नेक्स्ट देखिए, दो योजना है, इस साल के बजट में बहुत सी योजनाओं की घोषणा की गई है, ठीक है। कुछ योजनाओं, ये जो योजनाओं की अभी घोषणा हुआ है, अभी इन योजनाओं को अलग अलग तिथि पर लागू किया जाएगा। अभी केवल एक ओवरव्यू दिया गया है, ठीक है। इसके अंतर्गत कितनी राशि प्रदान की जाएगी, क्या-क्या प्रावधान होंगे, क्या-क्या पात्रताएं होंगी, कौन-कौन हितग्राही होगा, आने वाले समय में प्रदेश सरकार अलग-अलग तिथि में इसकी, इस इन योजनाओं को लागू करेगी, तब इसके बारे में और जानकारी मिलेगा। अभी बजट में केवल इनके हाईलाइट्स आए हैं, ठीक है। दो योजना है जिसके नाम मिलते जुलते हैं। पहला है मुख्यमंत्री आदिवासी परब सम्मान निधि योजना और दूसरा है मुख्यमंत्री छत्तीसगढ़ी परब सम्मान निधि योजना। यहां पर क्या है, आदिवासी पर्व यानी कि आदिवासी जनजातियों के द्वारा जो तीज त्योहार पर्व मनाए जाते हैं उनकी बात की जा रही है, और यहां छत्तीसगढ़ी पर्व यानी कि पूरे छत्तीसगढ़ के निवासियों के द्वारा जो तीज त्योहार पर्व मनाए जाते हैं उनकी बात हो रही है, ठीक है। नाम से ही स्पष्ट है आदिवासी पर्व यानी कि जो अनुसूचित क्षेत्र में रहने वाले लोग आदिवासी पर्व एवं त्योहार को गरिमा गरिमामयी आयोजन हेतु इस योजना को लाया जा रहा है। जबकि गैर अनुसूचित क्षेत्र यानी कि आदिवासी समुदाय से अलग गैर अनुसूचित क्षेत्र में छत्तीसगढ़ की पर्व एवं त्योहारों के गरिमामय आयोजन के लिए इस योजना को लाया जा रहा है। इसमें क्या होगा, सरकार के द्वारा ग्राम पंचायतों को अनुदान देगी। आदिवासी जो तीज त्योहार मनाते हैं उनके उत्सव, मेला, मडाई, जात्रा पर्व, सरना पूजा, देवगुड़ी, नवाखाई, छेरछेरा, अक्ति, हरेली आदि त्योहारों के आयोजन के लिए दस दस हजार रुपए पंचायतों को प्रदान किया जाएगा, ठीक है। जबकि मुख्यमंत्री छत्तीसगढ़ी परब सम्मान निधि योजना के अंतर्गत गैर अनुसूचित क्षेत्र यानी कि आदिवासियों से अलग त्योहार के गरिमामय आयोजन हेतु मुख्यमंत्री छत्तीसगढ़ी परब सम्मान निधि योजना प्रारंभ की जाएगी। इसके तहत पंचायतों को अनुदान दिया जाएगा। तो दो योजना मिलते जुलते हैं, जो छत्तीस जो आदिवासी परब सम्मान निधि योजना है वो अनुसूचित क्षेत्र के लिए है, छत्तीसगढ़ी परब सम्मान निधि योजना ये गैर अनुसूचित क्षेत्र के लिए है। नेक्स्ट देखिए, छत्तीसगढ़ जन निवास भवन। अभी छत्तीसगढ़ जन निवास भवन क्या है, जब हमारे प्रदेश के जो स्थानीय निवासी है ये दूसरे राज्यों में घूमने के लिए जाते हैं तो वहां पर वो जनरली कोई लॉज में रहेंगे या किसी धर्मशाला में रुकते हैं। तो इसके लिए प्रदेश सरकार एक नया कॉन्सेप्ट लेकर के आ रहा है जिसका नाम है छत्तीसगढ़ जन निवास भवन। यानी कि मान लीजिए अगर आप महाराष्ट्र के किसी एक पर्यटन स्थल में घूमने जा रहे हैं, मध्य प्रदेश में घूमने जा रहे हैं, उड़ीसा में घूमने जा रहे हैं, आंध्र प्रदेश में घूमने जा रहे हैं, तो वहां पर जब आप जाएंगे तो वहां पर बने हुए रहेंगे आपके छत्तीसगढ़ जन निवास भवन। यानी कि छत्तीसगढ़ सरकार का भवन दूसरे राज्य में है और आप उस दूसरे राज्य में भ्रमण के लिए जा रहे हैं तो आप इस छत्तीसगढ़ जन निवास भवन में जाकर के ठहर सकते हैं। एक प्रकार का धर्मशाला बनाया जा रहा है, ठीक है। धार्मिक न्यास एवं धर्म धर्मस्व सर्वस्व विभाग के द्वारा जो है छत्तीसगढ़ कल्चरल कनेक्ट योजना के तहत अन्य राज्यों में स्थित तीर्थ स्थलों के भ्रमण के लिए भ्रमण के दौरान नागरिकों की सुविधाओं के लिए बनाया जाएगा छत्तीसगढ़ जन निवास भवन। देखिए अभी जो है इसकी घोषणा की गई है, शुरुआती तौर पे इसे एक दो तीन राज्यों में लागू करके दे, देखा जाएगा। आने वाले समय में भारत के अन्य राज्यों के भी जो कुछ फेमस पर्यटन स्थल है वहां पर इस भवन का निर्माण किया जाएगा। नेक्स्ट है कौशल्या समृद्धि योजना। कौशल्या समृद्धि योजना, इस कौशल्या समृद्धि योजना का संबंध है महिलाओं के रोजगार, महिलाओं को रोजगार उपलब्ध कराना, महिला सशक्तिकरण के दृष्टि से ये एक उठाया गया एक महत्वपूर्ण कदम है, जिसे महिलाओं को रोजगार उपलब्ध कराना और स्वरोजगार के लिए उन्हें प्रेरित किए जाने के उद्देश्य से कौशल्य समृद्धि योजना की शुरुआत की गई है। ठीक है, देखिए कौशल, माता कौशल्या के नाम से बहुत सी योजनाएं हैं, कौशल्या महोत्सव, ठीक है, कौशल्या समृद्धि योजना। तो ये जो योजनाएं हैं ना, जो माता कौशल्या के नाम से, थोड़ा सा ध्यान देना कहां कहां पर क्या क्या चीजें चेंज हो रही है, नाम में भी बहुत से चेंजेस आ रहे हैं। कौशल्या समृद्धि योजना आ रहा है तो ये महिलाओं के रोजगार संबंधित डायरेक्ट प्रश्न उठाएगा, आने वाले समय में इसे लागू किया जाएगा और इसमें भी हितग्राहियों का, इसमें भी कुछ पात्रता इसमें निर्धारित किए जाएंगे। ठीक है, छत्तीसगढ़ उच्च शिक्षा प्रोत्साहन योजना, अब ये क्या है? उच्च शिक्षा के अंतर्गत जैसे मेडिकल हो गया, इंजीनियरिंग या अन्य व्यावसायिक पाठ्यक्रमों में अध्ययनरत जो S T, S C, O B C के छात्र है, अनुसूचित जाति जनजाति अन्य पिछड़ा वर्ग के जो छात्र है, उन्हें वित्तीय सहायता प्रदान किया जाएगा। यानी कि हायर एजुकेशन के लिए प्रदेश सरकार जो है उन्हें वित्तीय सहायता प्रदान करेगी S T, S C, O B C के छात्रों को, जो कि मेडिकल, इंजीनियरिंग या अन्य व्यावसायिक पाठ्यक्रमों की तैयारी कर रहे हैं। नेक्स्ट देखिए, चाक परियोजना काफी इंपॉर्टेंट है, इस साल होने वाले एग्जाम में ये जो है काफी मेन क्वेश्चन रहेगा, इसको बहुत अच्छे से समझना। अब ये चाक है क्या, समझना। चाक परियोजना जो कि वर्ल्ड बैंक की सहायता से इस परियोजना का संचालन किया जाएगा। देखिए सी एच ए एल के, चाक का मतलब क्या होता है? सी एच का मतलब छत्तीसगढ़, ए का मतलब एक्सेलरेटेड, एल का मतलब लर्निंग और के का मतलब नॉलेज। चाक का फुल फॉर्म है Chhattisgarh accelerated learning for knowledge economy. अब देखिए ये चाक परियोजना है क्या? वित्त जो आपका वर्ल्ड बैंक है, वर्ल्ड बैंक के सहयोग से इस चाक परियोजना को चलाया जाएगा। एक्चुअली में क्या हुआ, जब कोविड नाइनटीन आया, कोविड नाइनटीन संक्रमण का समय था, पूरे भारत भर में लॉकडाउन की स्थिति थी। जितने भी आपके स्कूल कॉलेज है उसे ही बंद कर दिए गए, छात्रों को स्कूल कॉलेज में आने पर रोकथाम किया गया। उसका कारण क्या हुआ, हमारे छत्तीसगढ़ में आप देख ही रहे हैं क्या हुआ, बच्चों का जनरल प्रमोशन किया गया, बच्चों को जनरल प्रमोशन की आदत हो गई, आने वाले समय में ऑनलाइन एग्जाम हुए, शिक्षा का स्तर हमारे प्रदेश में गिर गया। ठीक है, क्योंकि जनरल प्रमोशन हुआ, बच्चे जो है पढ़ाई से दूर हो गए, दो सालों, दो साल के समय में बच्चे पढ़ाई से काफी दूर हो गए। तो जो शिक्षा का स्तर जो नीचे गया है, इस नीचे आए हुए स्तर के, शिक्षा के स्तर को पुनः उठाने के लिए वित्त बैंक के सहयोग से हमारे प्रदेश में चलाया जा रहा है क्या, आपका चौक परियोजना काफी इंपॉर्टेंट है। कोविड नाइनटीन संक्रमण के रोकथाम में जारी जो प्रोटोकॉल था उसमें शैक्षणिक संस्थानों में बच्चों की उपस्थिति पर रोक लगाया गया, जिसके कारण क्या हुआ, जो प्रारंभिक शिक्षा में अधिगम के स्तर में कमी आई, यानी कि प्रारंभिक जो शिक्षा का स्तर है वो कम हो गया। ठीक है, इसे जो है विश्व बैंक के समर्थन से चौक परियोजना प्रारंभ किया जा रहा है, जिसमें प्राथमिक एवं माध्यमिक शिक्षा की गुणवत्ता में सुधार किया जाएगा। इसके लिए 400 करोड़ रुपए की राशि का प्रावधान है। चाक परियोजना जो विश्व बैंक की सहायता से चलाया जा रहा है, 400 करोड़ रुपए की राशि का प्रावधान है, यह भी याद रखना है। चाक परियोजना का फुल फॉर्म है Chhattisgarh accelerated learning for knowledge economy. और याद रखना है कि कोविड नाइनटीन के समय जब लॉकडाउन था तब स्कूल कॉलेज बंद थे, जिसके कारण बच्चे जो है उनके शिक्षा का स्तर नीचे हो गया, उसकी गुणवत्ता में सुधार के लिए लाया जा रहा है आपका चौक परियोजना।
नेक्स्ट है मुख्यमंत्री स्कूल जतन योजना। क्या है? नाम से स्पष्ट है, स्कूल जतन। आप देखे होंगे हमारे प्रदेश के बहुत से गवर्नमेंट स्कूल ऐसे हैं जो काफी जर्जर स्थिति में है, टूटने की स्थिति में, फिर भी बच्चे वहां पर जाकर के पढ़ाई करने के लिए मजबूर है। कभी छत गिर जाता है तो कभी पंखे गिर जाते हैं। तो उस कंडीशन में क्या किया जा रहा है कि प्रदेश सरकार जो है आपके एक नई योजना ला रही है, मुख्यमंत्री स्कूल जतन योजना, जिसके अंतर्गत आपका जर्जर जीर्ण हो चुके स्कूल भवन का चयन करके उनमें उनका जो है विकास किया जाएगा। देखिए, प्रदेश के शालाओं में उच्च स्तर की अधोसंरचना की सुविधाएं विकसित करने तथा के लिए मुख्यमंत्री स्कूल जतन योजना की शुरुआत की जा रही है। कितनी राशि का प्रावधान है, क्या है, ये इंपॉर्टेंट नहीं है। योजना किसके लिए है वो इंपॉर्टेंट है। मुख्यमंत्री स्कूल जतन योजना जिसमें जर्जर हो चुके स्कूल का चयन करके उसका जो है आपका उसमें अधोसंरचनात्मक विकास किए जाएंगे। नेक्स्ट है मुख्यमंत्री बाल उदय योजना। मुख्यमंत्री बाल उदय योजना, इसका जो संबंध है बाल संप्रेषण गृहों के बाहर जाने की आयु 18 वर्ष से बढ़ा करके 21 वर्ष करते हुए उनके पुनर्वास के लिए मुख्यमंत्री बाल उदय योजना की शुरुआत की गई। देखिए, जो हमारे देश में 18 वर्ष से जो कम आयु के हैं, ठीक है, 18 वर्ष से कम आयु के हैं, उन्हें कहा जाता है नाबालिग, ठीक है। और इन नाबालिगों के द्वारा अगर कोई जुर्म कर दिया जाता है तो उन्हें जेल नहीं भेजा जाता, उन्हें भेजा जाता है आपके बाल सुधार गृहों में या बाल आपका संप्रेषण गृह में, जहां पर जो है उन्हें चार दीवारी में तो रखा जाता है, लेकिन उनके खेल कूद की सुविधा होती है उस आपके चार दीवारी, इसे जेल ही समझ लीजिए, लेकिन ये पूरी तरीके से जेल नहीं होता। इसे बच्चे आपस में मिल सकते हैं, यहाँ पे खेल कूद की सुविधा होती है, फुटबॉल खेलते हैं, क्रिकेट खेलते हैं, पढ़ाई करवाया जाता है उन्हें। तो यह है बाल संप्रेषण गृह। तो जनरली क्या होता है कि अगर मान लीजिए किसी ने सत्रह साल की आयु में उसने कोई आपका कोई क्राइम कर लिया है और अगले साल उसकी आयु अठारह वर्ष हो गई, तो कायदे से इसे निकाल करके बड़े जेल में भेजा जाएगा, यानी कि मेन कैदियों के बीच में। तो प्रदेश सरकार जो है अब इसकी आयु सीमा बढ़ा रही है। प्रदेश सरकार के द्वारा इसमें जो है बाल उदय योजना के माध्यम से इनकी आयु अठारह वर्ष से बढ़ा करके इक्कीस वर्ष किया जा रहा है और साथ ही साथ इनके रिहाई के बाद इनके पुनर्वास की भी इसमें पुनर्वास के लिए भी कार्य किया जाएगा इस मुख्यमंत्री उदय योजना के तहत। मुख्यमंत्री उदय योजना का संबंध किससे है? बाल संप्रेषण गृहों से इसका संबंध है। नेक्स्ट है नवा पिलर योजना, काफी इंपॉर्टेंट है, इस साल होने वाले एग्जाम का क्वेश्चन बनेगा ये, वेरी इंपॉर्टेंट। नवा पिलर योजना, नवा पिलर योजना का संबंध है आपका उभयलिंगी व्यक्तियों से। उभयलिंगी व्यक्ति यानी कि बाइसेक्सुअल, जो एलजीबीटी कम्युनिटी है, यानी कि लेस्बियन होगा, गे होगा, बाइसेक्सुअल होगा, ट्राई आपके ट्रांसजेंडर हो गए, तो उसी के अंतर्गत आते हैं आपके बाइसेक्सुअल, जिन्हें कहा जाता है आपका उभयलिंगी। उभयलिंगी के शिक्षण प्रशिक्षण रोजगार हेतु प्रतियोगी परीक्षाओं की तैयारी में सहायता के लिए, जो आपके कॉम्पिटेटिव एग्जाम है, जैसे नीट हो गया, जेई हो गया, CGPSC हो गया, व्यापम की जो प्रतियोगी परीक्षाएं हैं, उनमें उनकी सहायता के लिए, उभयलिंगियों की सहायता के लिए, बाइसेक्सुअल के सहायता के लिए नवा पिलर योजना की शुरुआत की गई। नवा पिलर योजना का संबंध किससे है? उभयलिंगियों के प्रतियोगी परीक्षा की तैयारियों से संबंधित है नवा पिलर योजना। इंपॉर्टेंट है, याद रखना है। नेक्स्ट देखिए, मुख्यमंत्री धरोहर दर्शन योजना, ठीक है, मुख्यमंत्री धरोहर दर्शन योजना। इस मुख्यमंत्री धरोहर दर्शन योजना का मुख्य उद्देश्य क्या है?
प्राचीन स्मारकों की सुरक्षा एवं संरक्षण के प्रति जागरूकता विकसित करना, ठीक है। जो हमारी आने वाली जो युवा पीढ़ी है उन्हें जो है हमारे प्रदेश के प्रदेश के जो संरक्षित स्मारक है उनके प्रति, उनके संरक्षण और संवर्धन के प्रति जागरूकता लाना। देखिए, जो आपके हमारे प्रदेश की युवा पीढ़ी है वो दूसरे राज्यों के ताजमहल से परिचित है, लाल किला से परिचित है, ठीक है, आपका बुलंद दरवाजे से परिचित है, जो फेमस फेमस जो आपके मॉन्यूमेंट्स है, जो फेमस फेमस जो आपके स्मारक है उनको जानते हैं, लेकिन हमारे प्रदेश के क्षेत्रीय इस, इस तरह के स्मारकों से वो परिचित नहीं है। तो प्रदेश सरकार युवा पीढ़ी में इनके संरक्षण और संवर्धन और इनकी जानकारी के लिए एक नई योजना ला रही है, मुख्यमंत्री धरोहर दर्शन योजना। इसके अंतर्गत क्या होगा, आपके समृद्ध संस्कृति विरासत को युवा पीढ़ी से परिचय कराने के लिए विद्यार्थियों को शैक्षणिक भ्रमण कराया जाएगा। यानी कि जैसे स्कूल में आप बसों में बैठ करके पिकनिक पे जाते थे, वैसे ही अब प्रदेश सरकार क्या है, अपने खर्चों में किसी कॉलेज का चयन करेगी, स्कूलों का चयन करेगी और उन्हें लेकर के किसी एक पास के फेमस आपके जो प्राचीन स्मारक है वहां का भ्रमण कराया जाएगा। साथ ही साथ इस योजना के अंतर्गत जो राज्य संरक्षित स्मारक है वहां पे धरोहर मित्रों का भी नियुक्त नियुक्ति किया जाएगा। यानी कि इसे आप समझ सकते हैं एक आपके टूरिस्ट गाइड जो उस क्षेत्र, जैसे कोई आपके शैक्षणिक भ्रमण के लिए अगर कोई ग्रुप गया है तो उसे उस जगह से संबंधित अलग अलग जानकारी देगा एक टूरिस्ट गाइड, जिसे धरोहर मित्र की संज्ञा दी गई है, ठीक है। यानी कि एक रोजगार के अवसर भी सृजन हो रहा है। शैक्षणिक संस्थानों में विद्यार्थियों के भ्रमण हेतु अनुदान की सुविधा होगी। प्रदेश में अंठावन राज्य संरक्षित स्मारक है, ठीक है, इसको याद रखना। नेक्स्ट है आपका मुख्यमंत्री विरासत झरोखा योजना। अब देखिए, अगर आप देखेंगे तो मुख्यमंत्री विरासत झरोखा योजना और मुख्यमंत्री धरोहर दर्शन योजना सुनने में सेम लग रहे हैं। इसमें क्या है, दर्शन, जिसमें विद्यार्थी बसों में बैठ करके प्राचीन स्मारकों में जाएंगे। जैसे कि मान लीजिए अगर दुर्ग में, दुर्ग का कोई आपका कॉलेज है, वो बस में बैठ करके चले जाएगा सिरपुर का लक्ष्मण मंदिर घूमने, या फिर चले जाएगा आपका जो है वो चले जाएगा भोरमदेव का आपका मंदिर देखने के लिए। तो यहां पे क्या है, विद्यार्थियों को प्राचीन स्मारकों तक पहुंचा करके दिखाया जा रहा है। लेकिन अब जो ये योजना है इसमें क्या है कि हर कोई आपका व्यक्ति हर एक फेमस या प्राचीन स्मारक तक नहीं पहुंच सकता, लेकिन उन्हें भी हमारे प्राचीन स्मारक और प्राचीन जो कलाकृति है उनसे अवगत कराना जरूरी है। जैसे कि मान लीजिए अगर कोई नारायणपुर का विद्यालय, नारायणपुर में अगर कोई कॉलेज है, कोई स्कूल है, तो वहां के लोग जो है आपके सिरपुर घूमने के लिए आ पाना संभव नहीं है, या फिर उनके लिए जो है भोरमदेव आके घूम पाना संभव नहीं है, बिलासपुर आके घूम पाना संभव नहीं है। तो उस कंडीशन में क्या किया जा रहा है, मुख्यमंत्री जी के द्वारा मुख्यमंत्री विरासत झरोखा योजना लाया जा रहा है। इसमें क्या किया जाएगा कि हर किसी व्यक्ति का हर एक प्राचीन स्मारक में जाकर भ्रमण कर पाना संभव नहीं है, तो इस योजना के तहत जैसे नारायणपुर जिला है तो नारायणपुर जिले के किसी एक फेमस महाविद्यालय यानी कॉलेज का चयन किया जाएगा या किसी सरकारी भवन का चयन किया जाएगा और वहां पर जो है हमारे प्रदेश के प्राचीन स्मारकों की प्रतिकृति लाई जाएगी। जैसे कि मान लीजिए ये रुद्र शिव की प्रतिमा है, महंत घासीदास संग्रहालय में ये आपके संरक्षित है, इसे उठाकर इसे तो देखने के लिए नारायणपुर का आपका कोई व्यक्ति महंत घासीदास संग्रहालय रायपुर नहीं आएगा, तो क्या किया जाएगा, इसका एक थर्माकोल का प्रोटोटाइप ला करके उसका जो है एक प्रतिकृति, एक प्रदर्शनी लगाई जाएगी, एक मेला टाइप का एक प्रदर्शनी लगाया जाएगा। भोरमदेव मंदिर का एक आपका बैनर लगाया जाएगा जहां पे मंदिर का यहां पे बड़ा सा फोटो होगा, साइड में उसकी जानकारी होगी, यानी कि प्रदर्शनी। पहले में क्या था, जो मुख्यमंत्री धरोहर दर्शन योजना है, इसमें बसों में भर करके लोगों को यानी कि युवा पीढ़ी को दर्शन के लिए लिया जा रहा था, और इसमें क्या किया जा रहा है, वो एक प्रदर्शनी लगाई जा रही है। प्रत्येक प्राचीन शिल्प स्थापत्य कलाकृति प्रत्येक जिले के चिन्हांकित कार्यालय अथवा महाविद्यालय में उसकी प्रतिकृतियों के माध्यम से प्रदर्शन हेतु, यानी कि युवा पीढ़ी को जागरूक करने के लिए उनकी प्रतिकृति, उनकी प्रोटोटाइप, उनके मॉडल बना करके लोगों को उसका भ्रमण कराया जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट है मुख्यमंत्री वृक्ष संपदा योजना। ये क्या है? निजी भूमि, अगर आप अपने स्वयं की भूमि में वाणिज्यिक वृक्षों का रोपण करना चाहते हैं, वाणिज्यिक वृक्षों का रोपण, साल, सागौन, साजा, बीजा, ये सभी सभी क्या है, इमारती लकड़ी है। वाणिज्यिक कमर्शियल तौर पर जो है इसकी डिमांड काफी ज्यादा है, तो इससे आपके इस मुख्यमंत्री वृक्ष संपदा योजना के, के लिए प्रदेश सरकार ने इस साल के बजट में सौ करोड़ रुपए की राशि का प्रावधान किया है। इंपॉर्टेंट है, प्रश्न पूछा जाएगा मुख्यमंत्री वृक्ष संपदा योजना के अंतर्गत इस साल के बजट में कितनी राशि का प्रावधान है? सौ करोड़ रुपए की राशि का प्रावधान है। इसके अंतर्गत अगर कोई व्यक्ति अपनी निजी भूमि पर वाणिज्यिक वृक्षारोपण करना चाहता है तो पात्र हितग्राहियों को पांच एकड़ तक की भूमि पर अधिकतम पांच हजार वृक्षों के वृक्षारोपण के लिए सौ प्रतिशत अनुदान दिया जाएगा और पांच एकड़ से अधिक भूमि पर वृक्षारोपण के लिए पचास प्रतिशत का अनुदान दिया जाएगा। ठीक है, इंपॉर्टेंट है, याद रख लेना। नेक्स्ट है पत्रकार गृह गृह निर्माण ऋण योजना। जो आपके पत्रकार है, प्रिंट मीडिया हो गया या डिजिटल मीडिया हो गया, उसके जो पत्रकार है, ठीक है, लाइसेंस्ड जो आपके पत्रकार है उनके लिए क्या है, जैसे कि मान लीजिए अगर आप अपना कोई घर बनाते हैं तो घर के लिए आप लोन लेते हैं, बैंकों में जाके लोन लेते हैं, तो प्रदेश सरकार पत्रकारों के लिए एक अलग से गृह निर्माण ऋण योजना ला रही है। यानी कि पत्रकार जो है अपने निजी भूमि पर अपना घर बनाना चाहता है और वो अधिकतम पच्चीस लाख तक का लोन लेता है, तो उसे लोन पर जो ब्याज लगने वाला है उस ब्याज पर प्रदेश सरकार जो है अनुदान देगी, यानी कि उन्हें ब्याज पे छूट दिए जाने की बात की जा रही है। जैसे कि नॉर्मली अगर आपके जो होम लोन उठाते हैं वो आठ से नौ परसेंट के आसपास रहता है, तो प्रदेश सरकार उसे घटा करके पांच परसेंट चार परसेंट करने का प्रयास करेगी। तो ये है पत्रकार गृह निर्माण ऋण योजना, जिसमें पत्रकार जो है निजी आवास निर्माण हेतु सहयोग के लिए प्रदेश सरकार ने यह योजना की शुरुआत की है, जिसमें पच्चीस लाख रुपए तक के आवास निर्माण में ब्याज अनुदान दिया जाएगा। नेक्स्ट है आपका ओबीसी अन्य पिछड़ा वर्ग ओबीसी छात्रावास। इसमें जो है सौ सौ सीटर के बालक बालिका छात्रावास का निर्माण किया जा रहा है प्रदेश के पांच संभाग मुख्यालय में। पांच संभाग कौन कौन से है? रायपुर, दुर्ग, बिलासपुर और आपका सरगुजा का संभाग मुख्यालय कहाँ है? अंबिकापुर। बस्तर का संभाग मुख्यालय कहाँ है? जगदलपुर। ये पांच हो गया। छठवां आपका रायगढ़ और सातवां है आपका राजनांदगांव। इन सात स्थानों में आपका ओबीसी अन्य पिछड़ा वर्ग छात्रावास का निर्माण किया जाएगा। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट है अंग्रेजी माध्यम आदर्श महाविद्यालय, अंग्रेजी माध्यम कॉलेज समझ लीजिए। जैसे कि स्वामी आत्मानंद अंग्रेजी माध्यम स्कूल की स्थापना की गई है, उसी के तर्ज पे जो है आपके अंग्रेजी माध्यम आदर्श महाविद्यालय की स्थापना की जा रही है। यानी कि बारहवीं तक की पढ़ाई अंग्रेजी माध्यम, स्वामी आत्मानंद अंग्रेजी माध्यम उस स्कूल में होगा, लेकिन उसके आगे की भी पढ़ाई जो है एक government government English medium college में हो, ये भी सरकार प्रयास कर रही है। इसके लिए प्रदेश के दस जिलों में ये कॉलेज की स्थापना की जाएगी। कौन कौन से है? रायपुर, महासमुंद, दुर्ग, राजनांदगांव, कांकेर, जगदलपुर, कोरबा, बिलासपुर, अंबिकापुर और रायगढ़। इन दस जिलों का चयन किया गया है जहां पे कॉलेज की पढ़ाई जो है वो इंग्लिश मीडियम में होगी, अंग्रेजी माध्यम में होगी। ठीक है, तो ये दस स्थान, दस जिलों का नाम याद रखिएगा अंग्रेजी माध्यम आदर्श महाविद्यालय के अंतर्गत। नेक्स्ट देखिए नवाचार आयोग। अब ये नवाचार आयोग जो है, ये इस नवाचार आयोग का गठन काफी पहले हो चुका है, लेकिन मुख्यमंत्री के बजटीय भाषण में इसका उल्लेख था। नवाचार आयोग क्या है? प्रदेश में जो विभिन्न योजनाएं हैं, जैसे कि आपका राजीव गांधी किसान न्याय योजना चल रहा है, गोधन न्याय योजना चल रहा है, डॉक्टर खूबचंद बघेल स्वास्थ्य सहायता योजना चल रही है, ठीक है, बहुत से अलग अलग प्रकार की योजनाएं चल रही है। तो उन योजनाओं में और क्या हम नया इनोवेशन कर सकते हैं ताकि ज्यादा से ज्यादा लाभ लोगों तक पहुंच सके। जैसे कि अभी आपने देखा जो रीपा योजना है उसको शहरी क्षेत्र में लागू करने का प्रयास किया जा रहा है। वैसे ही जो आपका जो राजीव गांधी योजना के अंतर्गत जो है उसे नगरीय पंचायत क्षेत्र में उसे लागू किए जाने। तो ये जो पहले से जो चली आ रही योजना है उसमें हम क्या नया इनोवेट कर सकते हैं और क्या नया कर सकते हैं, उसके लिए बनाया गया नवाचार आयोग। वर्तमान में इसके अध्यक्ष नियुक्त के नियुक्त किए गए हैं आपके विवेक ढांड जी, जो पूर्व में हमारे प्रदेश के मुख्य सचिव भी रह चुके हैं और साथ ही साथ रेला, रेरा के आपके ये चेयरपर्सन भी थे। इन्हें जो है नवाचार आयोग का अध्यक्ष बनाया गया है। विभिन्न योजनाओं के अध्ययन एवं मूल्यांकन करके बेहतर एवं त्वरित परिणाम देने के लिए नवाचारों को लागू करने के संबंध में अनुशंसा प्रस्तुत करने के लिए नवाचार आयोग का गठन किया गया है। गठन पहले हो चुका है लेकिन बजटीय भाषण में इसका उल्लेख था। ठीक, <coughs> सॉरी, नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट है सात तहसील तहसील और आपके सात राजस्व अनुविभाग यानी कि एसडीएम कार्यालय। सबसे पहले तहसील के जो है मुख्यमंत्री भूपेश बघेल जी के द्वारा घोषणा किया गया है कि प्रदेश में सात नए तहसीलों की स्थापना की जाएगी। अभी ये अस्तित्व में आए नहीं है, आगे आने वाले समय में ऑफिशियल डेट निर्धारित करके इन सात नए तहसीलों का गठन किया जाएगा। जैसे कि सक्ती, सक्ती जिले में भोथिया तहसील, कबीरधाम में कुकदूर तहसील, जशपुर में बाग बहार तहसील, बेमेतरा में दाढ़ी तहसील, सारंगढ़ बिलाईगढ़ में सरसीवा तहसील, राजनांदगांव में कुमरदा तहसील और गरियाबंद में फिंगेश्वर तहसील। ठीक है, इन सात तहसीलों का निर्माण किया जाएगा। अब नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट है राजस्व अनुविभाग। राजस्व अनुविभाग यानी कि इसे आप समझ सकते हैं आपके एसडीएम कार्यालय। उतना इंपॉर्टेंट नहीं है, मेन इंपॉर्टेंट है आपके लिए तहसील, लेकिन फिर भी देख लीजिए उदयपुर, सरगुजा, केल्हारी, मनेन्द्रगढ़, चिरमिरी, भरतपुर, आपका शंकरगढ़, बलरामपुर, फरसाबहार, जशपुर, बसना, महासमुंद, छुरा, गरियाबंद और पलारी, बलौदा बाजार। यहां पर जो है आपका एसडीएम कार्यालय बनाए जाएंगे। तहसीलों के नाम को पहले याद रखिएगा। नेक्स्ट देखिए हवाई पट्टी।
बैकुंठपुर, जो बैकुंठपुर है ये कोरिया जिले में स्थित है। बैकुंठपुर में नवीन हवाई पट्टी, कोरबा में व्यावसायिक हवा हवाई पट्टी की स्थापना की जाएगी, जबकि जो आपके रायपुर एयरपोर्ट है, रायपुर एयरपोर्ट को एरो सिटी के रूप में विकसित किया जाएगा। इसे भी याद रख लेना। जो आपके कोरिया जिले के बैकुंठपुर में नवीन हवाई पट्टी, कोरबा में आपका व्यावसायिक हवाई पट्टी और एरो सिटी के रूप में विकसित किया जाएगा हमारे रायपुर एयरपोर्ट को। नेक्स्ट देखिए, सियान हेल्पलाइन सेंटर एवं टोल फ्री नंबर। वैसे तो इसे जो है आपके राज्योत्सव के दौरान ही इसे लॉन्च कर दिया गया था, लेकिन बजट में इसका फिर से उल्लेख है। जो हमारे प्रदेश के जो बुजुर्ग है, वरिष्ठ नागरिक है, उभयलिंगी व्यक्ति है, विधवा एवं परित्यक्त महिला एवं दिव्यांगजनों की सहायता के लिए, उनकी समस्याओं के ऑनलाइन समाधान के लिए सियान हेल्पलाइन एवं टोल फ्री नंबर जारी किया गया है। यह है आपका हेल्पलाइन और टोल फ्री नंबर, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, कुछ आपके प्रस्तावित अधोसंरचना। इस साल के बजटीय भाषण में मुख्यमंत्री भूपेश बघेल जी के द्वारा कुछ नई इंफ्रास्ट्रक्चर को बनाए जाने की घोषणा की गई है, जैसे कि नवीन ताप विद्युत संयंत्र। आप सभी को पता है कि कोरबा में बहुत से आपके ताप विद्युत संयंत्र है वो बंद हो चुके हैं। इस साल के बजट में घोषणा किया गया है कि कोरबा पश्चिम में कोरबा पश्चिम में नवीन ताप विद्युत संयंत्र की स्थापना की जाएगी। सेकंड, प्लास्टिक पार्क। रायपुर जिले में जो आपका उरला है, उरला औद्योगिक क्षेत्र है, वहां पर एक प्लास्टिक पार्क की स्थापना की जाएगी। नवीन आईटीआई की स्थापना रायगढ़ जिले के लोइंग महापल्ली में और दुर्ग जिले के लिटिया में नवीन आईटीआई आईटीआई की स्थापना की जाएगी। भारतीय हथकरघा प्रौद्योगिकी संस्था चांपा, जांजगीर चांपा के चांपा में जो है यहां पे हथकरघा प्रौद्योगिकी संस्था की स्थापना की जाएगी। काफी इंपॉर्टेंट है, ध्यान समझना। प्रश्न पूछा जाएगा कि भारतीय हथकरघा प्रौद्योगिकी संस्था कहां पर प्रस्तावित है? चांपा में प्रस्तावित है। किस जिले में है? जांजगीर चांपा में है। पान अनुसंधान केंद्र हमारे प्रदेश में पान की खेती के लिए सबसे ज्यादा फेमस है। छुई खदान, खैरागढ़ छुई खदान, गंडई जो नया जिला बना है उसको छुई खदान, वो पान की खेती के लिए काफी फेमस है और यहीं पर पान अनुसंधान केंद्र बनाया जाएगा। कृषि एवं किसान कल्याण भवन ये बनाया जा रहा है नया रायपुर अटल नगर में। पशुधन फॉर्म कॉम्प्लेक्स ये बनाया जा रहा है आपके बिलासपुर में। किसान सुविधा केंद्र ये बनाया जा रहा है आपका आलीवारा राजनांदगांव और केवरा सरगुजा में। नवीन उर्वरक गुण नियंत्रण प्रयोगशाला ये बनाया जा रहा है राजनांदगांव और रायगढ़ में। शासकीय बीज प्रगुणन प्रक्षेत्र ये बनाया जा रहा है राजपुर धमधा दुर्ग में। एक है आपका राज्य स्तरीय कृषि यंत्र प्रशिक्षण प्रयोगशाला ये बनाया जाएगा आपके रायपुर में। राज्य पशु गृह एवं पशु रुग्णावास ये बनाया जा रहा है आपके दतरेंगा ग्राम रायपुर में। सेंटर ऑफ एक्सीलेंस जो कि उद्यानिकी फसलों से संबंधित है ये बनाया जा रहा है नया नवा रायपुर अटल नगर में। तो सबसे पहले आप इतने को याद कीजिएगा, इतना आपके लिए इंपॉर्टेंट है, ठीक है। चलिए अब सिंगल कुछ वन लाइनर है उसको ध्यान समझते हुए चलिएगा। सबसे पहले नंबर पर है आपका नवीन जंगल सफारी। इस साल के बजट में जो है आपके, जैसे हमारे प्रदेश का पहला जंगल सफारी कहां पर है, ये मौजूद है आपके रायपुर में, ठीक है। प्रदेश का दूसरा जंगल सफारी विकसित किया जा रहा है आपके कबीरधाम, रामचुआ के जंगल में, कबीरधाम में प्रदेश का दूसरा जंगल सफारी बनाया जा रहा है, जिसके लिए दो करोड़ रुपए की राशि का प्रावधान है। प्रदेश में तीन मत्स्य प्रक्षेत्र एवं हेचरी की स्थापना की जा रही है, किकरमेटा दुर्ग में, दुब्बा टोटा सुकमा में और बालोद में। तीन मछली प्रक्षेत्र यानी मत्स्य प्रक्षेत्र और हेचरी स्थापित किए जाएंगे।
साइबर थाना, जो आज की डेट में जो आपके ऑनलाइन जो ठगी होती है उसके निपटाने के, उसके निपटारण के लिए जो है साइबर थाना स्थापित किए जाएंगे रायपुर, बिलासपुर और दुर्ग में, ठीक है। हमारे प्रदेश में जो है 25 नए पशु औषधालय और 17 नवीन पशु रोग अनुसंधान प्रयोगशाला की स्थापना की जाएगी। ऐसे क्वेश्चन तो पूछे जाने की संभावना नहीं है, लेकिन आजकल के एग्जाम का पैटर्न देखते हुए किसी भी टॉपिक को छोड़ा नहीं जा सकता। टाटा टेक्नोलॉजी पुणे, ठीक है, टाटा ग्रुप की एक आपकी संस्था है टाटा टेक्नोलॉजी पुणे, उसकी सहायता से हमारे प्रदेश के 36 गवर्नमेंट आईटीआई संस्थानों में कुछ संस्थानों को जो है टेक्नोलॉजी हब के रूप में विकसित किया जाएगा। टोटल प्रदेश में 36 आईटीआई संस्थानों का चयन करके उसे टेक्नोलॉजी हब के रूप में विकसित किया जाएगा। अब देखिए, बजटीय भाषण में एक मुख्यमंत्री भूपेश बघेल जी का स्टेटमेंट था, खरीफ वर्ष 2022 यानी कि जो अभी गया में राजीव गांधी किसान न्याय योजना के अंतर्गत छब्बीस लाख इकचालीस हजार किसानों के द्वारा चौंतीस लाख छह हजार हेक्टेयर से अधिक रकबे का पंजीयन कराया गया है। इतने लोगों ने पंजीयन कराया है। इन किसानों को आदान सहायता, यानी कि जो राजीव गांधी किसान न्याय योजना के अंतर्गत जो सहायता राशि प्रदान की जाती है, आदान सहायता के वितरण हेतु इस साल के बजट 2023-24 में 6,800 करोड़ रुपए की राशि का प्रावधान है। डायरेक्ट प्रश्न पूछेगा, इस साल के बजट में राजीव गांधी किसान न्याय योजना के अंतर्गत कितनी राशि का प्रावधान है? 6,800 करोड़ रुपए। प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना सेंट्रल गवर्नमेंट की योजना है, मुख्यमंत्री ग्राम सड़क योजना स्टेट गवर्नमेंट की योजना, यानी कि गांव में सड़क निर्माण की योजना, इसके तहत निर्मित सड़कों के संधारण के लिए 500 करोड़ रुपए की राशि का प्रावधान है। नेक्स्ट देखिए, प्रधानमंत्री आवास योजना ग्रामीण के तहत अब तक आठ लाख बयालीस हजार दो सौ उनब्बे आवास पूर्ण हो चुके हैं। भारत सरकार से प्राप्त लक्ष्य के अनुरूप दो लाख तीस हजार ग्रामीण आवास के निर्माण हेतु 2023-24 में तीन हजार दो सौ अड़तीस करोड़ रुपए की राशि का प्रावधान है। ठीक है, इस राशि को थोड़ा याद रख लेना, कई बार एकदम डिस्टर्बिंग क्वेश्चन में आते हैं। कबीरधाम, कबीरधाम जिले में भोरमदेव मंदिर के पास जो है आदिवासी संग्रहालय का निर्माण किया जाएगा। जो आपका भोरमदेव मंदिर है कबीरधाम में, उसी के समीप आदिवासी संग्रहालय बनाया जाएगा। छत्तीसगढ़ में आर्द्र भूमि प्राधिकरण की स्थापना की जाएगी। जैसे कि आप सभी को पता है, पूरे भारत भर में आपके रामसर साइट का चयन किया जा रहा है। ठीक है, पूरे भारत भर में आपके रामसर साइट का चयन किया जा रहा है, तो उसी के परिप्रेक्ष्य में छत्तीसगढ़ सरकार जो है आर्द्र भूमि प्राधिकरण की स्थापना कर रही है, ताकि हमारे भी प्रदेश में वेटलैंड के जो है संरक्षण किया जा सके। सिरपुर के ऐतिहासिक एवं सांस्कृतिक महत्व को देखते हुए क्षेत्र के समन्वित विकास के लिए सिरपुर विकास प्राधिकरण का गठन किया जा रहा है। हमारे प्रदेश का एक प्रमुख पुरातात्विक स्थल कौन सा है? वो है आपके सिरपुर। तो सिरपुर के महत्व को देखते हुए उसके लिए अलग से सिरपुर विकास प्राधिकरण का भी गठन किया जा रहा है। पीएम कुसुम योजना के अंतर्गत ग्रिड के माध्यम से ऊर्जाकृत कृषि पंप फीडर को सौर ऊर्जा से जोड़ने के लिए 810 मेगावाट की डीसी क्षमता और साथ ही साथ आपके 675 मेगावाट की एसी क्षमता सोलर प्लांट की स्थापना की जाएगी। जो पीएम किस, जो पीएम कुसुम योजना है, इसके तहत जो खेतों में लगे हुए जो सोलर पंप है उन्हें सोलर पैनल के माध्यम से ऊर्जा प्रदान किया जाता है। लेकिन प्रदेश में बहुत से ऐसे सोलर जो आपके खेतों में लगे हुए पंप है जो कि नॉर्मल बिजली के तार जो आपके ग्रिड ग्रिड के माध्यम से वो ऊर्जाकृत है, उन्हें ग्रिड के माध्यम से हटा करके उन्हें सोलर ऊर्जा से जोड़ा जाएगा। उसके लिए 810 मेगावाट डीसी क्षमता और 675 मेगावाट एसी क्षमता के प्लांट स्थापित किए जाएंगे। प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना एवं मुख्यमंत्री ग्राम सड़क योजना के तहत 500 करोड़, ये तो चलो हम कर चुके हैं। राम वन गमन पथ मार्गों में मार्गों को पर्यटन दृष्टि से विकसित करने के लिए मार्गों को संके मार्गों पर संकेतकों एवं प्रतीकों के विकास के लिए दो करोड़ का प्रावधान है। यानी कि राम वन गमन पथ में जो उनके लिए जो सड़क बनाए जाएंगे और सड़क के लिए जो डायरेक्शन बताया जाएगा या उनके मार्गों के संकेतक बनाए जाएंगे, उसके लिए दो करोड़ रुपए की राशि का प्रावधान है। इसको भी कर लेना। नेक्स्ट है छत्तीसगढ़ लघु वन उपज द्वारा न्यूनतम समर्थन मूल्य पर किए जाने वाले लघु वन उपज की संख्या पैंसठ है। प्रदेश सरकार के द्वारा जो है पैंसठ प्रकार के लघु वन उपजों की खरीदी न्यूनतम समर्थन मूल्य पर की जा रही है। 2022-23 में छियालीस दशमलव तीन चार करोड़ का भुगतान लघु वन उपज संग्राहकों को किया गया। पूरे देश में चौहत्तर प्रतिशत से अधिक वन उपज का क्रय करते हुए छत्तीसगढ़ देश में लगातार पहला राज्य बना हुआ है। यानी कि लघु वन उपजों की खरीदी करने वाला हमारा छत्तीसगढ़ देश में पहले स्थान पर है। ठीक है, नेक्स्ट देखिए, अब नेक्स्ट कुछ डाटा है जो कि आर्थिक स्थिति 2022-23 से संबंधित है। ठीक है, बजट में जो है पिछले साल के डाटा को कंपेयर किया गया है। एक तरफ छत्तीसगढ़ का है, एक तरफ आपका भारत का है। ठीक, अगर हम बात करें, देखिए अगर हम बात करें जीडीपी ग्रोथ रेट की, आर्थिक विकास दर की बात करें तो छत्तीसगढ़ का रहा आठ परसेंट जीडीपी ग्रोथ रेट, जबकि भारत का रहा आपका सात परसेंट। अगर हम बात करें कृषि विकास दर की तो छत्तीसगढ़ का कृषि विकास दर 2022-23 पिछले साल की बात हो रही है, वो भी स्थिर कीमतों पर, ये रहा 5.9 परसेंट यानी कि पांच दशमलव नौ प्रतिशत, जबकि भारत का रहा तीन दशमलव पांच प्रतिशत। औद्योगिक विकास दर की अगर हम बात करें तो छत्तीसगढ़ का रहा आपका 7.8 परसेंट, जबकि भारत का रहा आपका 4.1 परसेंट। अगर हम सेवा क्षेत्र के विकास दर की बात करें तो छत्तीसगढ़ का रहा 9.2 परसेंट और भारत का रहा 9.1 परसेंट। अगर आप सभी को कंपेयर करेंगे तो छत्तीसगढ़ का GDP growth rate, agriculture growth rate, आपका औद्योगिक विकास दर, सेवा क्षेत्र विकास दर सभी जो है भारत से ज्यादा है, यानी कि राष्ट्रीय स्तर से ज्यादा है हमारे छत्तीसगढ़ का विकास दर। इंपॉर्टेंट है, इसको कंपेयर, इस कंपैरिजन को याद रखना। ये वाला तो आपसे क्वेश्चन पूछेगा ही, इस साल भी जो पीएससी हुआ उसमें भी ये ग्रोथ रेट से क्वेश्चन आया था। अगर हम छत्तीसगढ़ के प्रति व्यक्ति आय प्रचलित कीमत पर बताएं तो वो है आपका एक लाख इकतीस हजार आठ सौ अंठानवे रुपए, ठीक है, जो कि पिछले वर्ष की तुलना में दस दशमलव नौ तीन प्रतिशत ज्यादा है। जबकि भारत का अगर हम देखें तो भारत का है एक लाख सत्तर हजार छह सौ बीस रुपए, जो कि पिछले वर्ष की तुलना में तेरह दशमलव सात चार प्रतिशत ज्यादा है। तो ये कंपैरिजन को याद रखना, आर्थिक विकास दर, आर्थिक स्थिति 2022-23 पिछले साल का, छत्तीसगढ़ का विकास दर और भारत का विकास दर। नेक्स्ट देखिए, अब ये है छत्तीसगढ़ वित्तीय संकेतक, इसमें कुछ एक दो डाटा ही आप लोगों के लिए इंपॉर्टेंट है, उसको बता रहा हूं। जैसे कि अगर हम कुल प्राप्तियों की बात करें तो छत्तीसगढ़ में इस साल के बजट अनुमान के हिसाब से एक लाख इक्कीस हजार पांच सौ एक करोड़ रुपए की राशि आपकी कुल प्राप्तियों के अंतर्गत है, जिसमें है आपका राजस्व प्राप्ति, ठीक है, एक होता है राजस्व प्राप्ति और एक होता है पूंजीगत प्राप्ति। राजस्व प्राप्ति में जो छत्तीसगढ़ को जो स्वयं के कर राजस्व जो जो आपका प्राप्त हुआ वो रहा छप्पन हजार दो सौ रुपए, जबकि केंद्र सरकार से प्राप्त हुआ उनचालीस हजार आठ सौ एक रुपए। तो कुल कर राजस्व है एक लाख छह हजार एक करोड़ रुपए। ये छत्तीसगढ़ कुल राजस्व प्राप्तियां है, ठीक है, कुल राजस्व प्राप्तियां है। अब देखिए इसमें जो चीज आपको बता रहा हूं सब चीज को नहीं पढ़ेंगे तो भी चलेगा। एक है आपका राजस्व आधिक्य। राजस्व आधिक्य, राजस्व आधिक्य क्या होता है? ये जो आपके राजस्व प्राप्तियों में, राजस्व प्राप्तियों में अगर हम राजस्व व्यय, राजस्व प्राप्तियों में से अगर हम राजस्व व्यय को हटा दें, ठीक है, यानी कि रा, राजस्व प्राप्तियों में से अगर हम राजस्व व्यय को घटाएंगे तो जो मिलता है, अगर ये माइनस में आएगा तो राजस्व घाटा कहलाएगा, और अगर ये प्लस में आता है तो ये कहलाता है आपका राजस्व आधिक्य। ये है कितना, पैंतीस सौ करोड़ रुपए, ठीक है। वैसे ही है आपका राजकोषीय घाटा, छत्तीसगढ़ का राजकोषीय घाटा है माइनस पंद्रह हजार दो सौ करोड़ रुपए। अब राजकोषीय घाटा क्या होता है, अगर मैं साधारण शब्दों में बताऊं तो सरकार के द्वारा जो उधार लिया जाता है वो कहलाता है आपका राजकोषीय घाटा। राजकोषीय घाटा को अगर हम जीडीपी में कंपेयर करें, देखिए छत्तीसगढ़ का जो सकल राज्य घरेलू उत्पाद है वो बजट दो हजार तेईस, तेईस चौबीस के हिसाब से पांच लाख नौ हजार तिरालीस करोड़ रुपए छत्तीसगढ़ का 2023-24 में बजटीय अनुमान है। तो छत्तीसगढ़ के कुल आपके सकल राज्य घरेलू उत्पाद का minus two point nine nine percent आपका राजकोषीय घाटा है। डायरेक्ट प्रश्न पूछा जाएगा कि बजट 2023-24 के अनुसार छत्तीसगढ़ के कुल छत्तीस सकल राज्य घरेलू उत्पाद का कितना प्रतिशत राजकोषीय घाटा है, तो minus two point nine nine percent या थ्री परसेंट के आसपास, ठीक है। ये कुछ एक दो आंकड़े हैं जिसको आपको याद करना है। अब देखिए हम बात कर रहे हैं सरकार का बजट। बजट क्या होता है? आय और व्यय के लेखा जोखा को बजट कहा जाता है। तो सरकार के पास से कहां कहां से पैसा आता है और किन किन क्षेत्रों में जाता है। तो सरकार के पास जो सबसे ज्यादा पैसा आता है, जो इकतीस परसेंट की जो राशि है, ये आती है राज्य के स्वयं कर राजस्व से, ठीक है, राज्य के स्वयं के कर राजस्व से, स्वयं के कर राजस्व से, ठीक है, राज्य के स्वयं के कर राजस्व से सरकार को सर्वाधिक इनकम होता है। सेकंड नंबर पर जो पंद्रह परसेंट है ये राज्य के स्वयं के करेतर राजस्व से, यानी कि कर राजस्व के अलावा जो होता है उससे जो सरकार को इनकम होती है। उनतीस परसेंट जो है ये केंद्र केंद्रीय करों में जो राज्य का हिस्सा होता है। उसके बाद बारह परसेंट जो है केंद्र सरकार जो राज्यों को अनुदान देती है। दस परसेंट जो है ये शुद्ध लोक ऋण, उसके बाद 0.2 परसेंट ऋण एवं अग्रिम वापसियां, और उसके बाद तीन परसेंट जो है शुद्ध लोक लेखा प्राप्तियां। इसे बस आपको एक चीज ध्यान देना है कि सरकार के पास सर्वाधिक जो इनकम है ये कहां से होती है? राज्य के स्वयं के कर राजस्व से, यानी कि सरकार जो खुद टैक्स लगाती है और वसूलती भी खुद है, उससे सरकार को जो है इकतीस प्रतिशत सर्वाधिक जो है राजस्व की प्राप्ति होती है। उसके बाद अगर हम बात करें, यह है आपके राजस्व प्राप्तियों की, इसमें अगर आप देखेंगे सरकार का जो है अट्ठासी परसेंट हिस्सा राजस्व, एक होता है राजस्व प्राप्ति और एक होता है पूंजीगत प्राप्ति। मैं भी यहाँ पे डिटेल में नहीं बताऊंगा, अगर आप हमारे इकोनॉमिक सर्वे के वीडियो को देखे होंगे पिछले साल वाले को भी, वहां पे मैंने डिटेल बताया राजस्व प्राप्ति क्या होती है, पूंजीगत प्राप्ति क्या होती है, आपके स्थायी परिसंपत्तियां क्या होती है, ठीक है, आ, ये सारा चीज मैंने डिफ्रेंशिएट किया, राजस्व प्राप्ति, पूंजीगत प्राप्ति, राजस्व व्यय, पूंजीगत व्यय, सारे डिफ्रेंशिएट करके मैंने बताया हुआ है। तो इसमें ध्यान दीजिएगा कि सरकार को जो है जो प्राप्तियां होती है उसमें से सर्वाधिक प्राप्ति उसे राजस्व प्राप्तियों से होती है, जबकि 12 परसेंट मात्र पूंजीगत प्राप्तियों से होती है। उसमें भी इसमें क्लासिफाइड करके बताया गया है, ज़्यादा डिटेल में नहीं जाते। लेकिन हाँ, ये जो ग्राफ है ना, पीछे इस साल के जो आपके एग्जाम है उसमें डायरेक्ट ग्राफ से क्वेश्चन उठाया गया था। सरकार की जो राजस्व प्राप्ति है वो है एक हजार छह, एक लाख छह हजार एक करोड़ रुपए, जो कि सरकार को सरकार की कुल प्राप्तियों का अट्ठासी परसेंट है। पूंजीगत प्राप्तियां जो कि है पंद्रह हजार पांच सौ करोड़ रुपए, जो कि मात्र है आपका बारह परसेंट। सरकार को जो राजस्व प्राप्तियां होती है उसमें से केंद्र से उसको उनचास हजार आठ सौ करोड़ रुपए मिलता है। इसको थोड़ा सा डिफरेंशिएट कर लीजिएगा, ग्राफ देख के केवल समझना है आपको और इसमें जो चीजें लिखी है उसको याद करना है, इसमें ज्यादा बताने के लिए कुछ नहीं है, ठीक। नेक्स्ट देखिए, अब सरकार का रुपया जाता कहाँ है? सरकार को सबसे ज्यादा जो आपका टैक्स कहाँ से मिलता है? लगभग तीस परसेंट हिस्सा जो है सरकार जो खुद कर लगाती है और खुद वसूलती है उससे कर प्राप्त करती है। अब सरकार ने जो पैसा प्राप्त किया उसका सर्वाधिक हिस्सा कहाँ जाता है? उसका सर्वाधिक हिस्सा, मैक्सिमम हिस्सा जाता है आपके वेतन एवं भत्ते में। यानी कि अभी प्रेजेंट में जो गवर्नमेंट एम्प्लॉय है उन्हें जो सरकार पेंशन देती है, उन्हें जो सरकार भत्ते देती है उसमें जाता है। इसी तो इसी कारण से तो सरकार जो है ज्यादा नौकरियां नहीं निकाल रही। नौकरियां निकालेगी तो उन्हें पैसा देना पड़ेगा, पैसा देना पड़ेगा, पेंशन का व्यवस्था करना पड़ेगा, भत्ता देना पड़ेगा, इसलिए सरकार रोजगार देने से बचती है। देख रही हो सरकार का जो है मैक्सिमम खर्चा कहाँ जाता है? सरकार का मैक्सिमम खर्चा जो है आपका आ, ये जाता है वेतन एवं भत्ते में, नहीं मैक्सिमम जो है ये सहायक अनुदान में, ठीक है, इसको थोड़ा सा करेक्ट करना। सरकार का जो मैक्सिमम है, मैक्सिमम ये जाता है आपके सहायक अनुदान में, और उसके बाद सेकंड नंबर पर जो मैक्सिमम है, सेकंड नंबर पर जो मैक्सिमम है ये जाता है आपके वेतन एवं भत्ते में, ठीक है। वेतन एवं भत्ते, पेंशन, ब्याज अदायगी, सरकार जो ऋण लेती है उसका जो ब्याज वापस करेगी उसमें जाता है, ठीक है। लगभग सैंतीस सैंतीस परसेंट अगर आप देखेंगे तो सैंतीस परसेंट जो हिस्सा है जो वर्तमान में जो आपके रोजगार में है, यानी कि जो गवर्नमेंट एम्प्लॉय है उनको वेतन और भत्ते देगा, रिटायरमेंट के बाद उनको पेंशन देगा, ये सारी चीजों में जो है सरकार का मैक्सिमम पैसा जाता है, ठीक है। चलिए अब नेक्स्ट देखिए, अब सर अगर जो इस साल जो आपका बजट में बजट में जो अलग अलग विभागों को जो पैसा गया, तो सबसे ज्यादा जो पैसा किस विभाग को गया पूछा जाएगा, तो स्कूली शिक्षा विभाग को उन्नीस हजार आठ सौ नब्बे करोड़ रुपए स्कूली शिक्षा विभाग को गया, जबकि कृषि विभाग में जो है दस हजार करोड़ रुपए की राशि गई, जबकि पंचायत एवं ग्रामीण विकास में दस हजार तीन सौ उनचालीस। टॉप थ्री को याद रख लेना, ठीक है, क्योंकि इस बार जो है बजट के इर्द गिर्द ज्यादा क्वेश्चन घुमा है। तो ये है आपका छत्तीसगढ़ बजट 2023-24, ठीक है। जितने भी इंपॉर्टेंट फैक्ट थे मैंने सभी के सभी आप लोगों से डिस्कस कर लिए हैं। इसके बावजूद भी किसी प्रकार का डाउट हो तो आप नीचे कमेंट करके पूछ सकते हैं। चैनल पर नए तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। जितना भी आंकड़ा बताया इंपॉर्टेंट है, ग्राफ में जो चीजें लिखी हुई है उसको थोड़ा देख के समझिएगा। इसमें से टॉप थ्री को थोड़ा सा याद कर लीजिएगा। सरकार का सर्वाधिक पैसा कहां से आता है, सर्वाधिक पैसा किन किन क्षेत्रों में जाता है, कितना परसेंट जाता है, केवल देख के आपको परसेंटेज ही इसमें याद करना है। और इससे डायरेक्ट क्वेश्चन इस साल के पीएससी में उठाया गया है। तो आज के लिए इतना ही, चलिए।